सभी को मेरी तरफ से प्यार भरा नमस्कार। उम्मीद करता हूँ आप सब बढ़िया होंगे, तैयारी अच्छी चल रही होगी और घर में सब सेफ होंगे। तो फिलहाल आज की क्लास में हम लोग बात करने वाले हैं Active Passive के बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चंस के बारे में। ये सारे क्वेश्चंस जितने भी मैं पढ़ाने वाला हूँ आपको, ये सब प्रीवियस ईयर एग्जामिनेशन में आ चुके हैं। तो लगभग सौ से ज़्यादा क्वेश्चंस को हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। थोड़ी बड़ी क्लास होने वाली है नॉर्मल क्लासेस से। और जिस बच्चे ने Active Passive के कॉन्सेप्ट्स नहीं पढ़े हैं तो आपको पता है मैंने कंप्लीट चैप्टर पढ़ा दिया है। तो किसी ने अगर नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाइए, Active Passive को अच्छे से पढ़िए। Active Passive के आप कोई भी चैप्टर का नाम लीजिए, मैंने सब डिटेल में पढ़ा रखा है कंप्लीट चैप्टर के फॉर्म्स में, ठीक है। तो आप लोग को डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा चैप्टर का, क्योंकि कॉन्सेप्ट आते होंगे तभी इंप्लीमेंटेशन आप कर पाएंगे। प्रैक्टिस क्वेश्चंस ऑफ कोर्स तभी लगा पाएंगे जब कॉन्सेप्ट्स पे आपकी अच्छी कमांड होगी। तो मैं ये एज्यूम करके चल रहा हूँ कि कॉन्सेप्ट्स वाली क्लास आपने देखी है, उसके नोट्स बनाए हैं, at the same time multiple revision भी कर ली है, क्योंकि मैं अभी एक एक बारीकी से चीज़ बताने नहीं वाला हूँ। क्वेश्चंस को कितना जल्दी कर सकते हैं आप, हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी कैसे ला सकते हैं, मतलब स्पीड और एक्यूरेसी दोनों पे फोकस कैसे करें, ये सारी चीज़ें हम लोग डिस्कस करेंगे। और सौ से ज़्यादा क्वेश्चंस हैं तो ऑफकोर्स बहुत सारी चीज़ों का आइडिया लगेगा। ऐसे भी बहुत सारे क्वेश्चंस रखे हैं जो जनरली आपको चैप्टर में देखने को नहीं मिलते हैं, जो बस क्वेश्चंस के फॉर्म में ही होते हैं, जिनको क्वेश्चन से ही समझाया जा सकता है। तो नई नई चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी, कुछ क्रिएटिव क्वेश्चंस भी रखे हैं और प्रीवियस ईयर तो ऑलरेडी हैं ही इसके अंदर, है ना। तो करते हैं शुरुआत, है ना। और पीडीएफ आप लोगों के साथ मैं शेयर कर दूंगा, Telegram channel Tarun Grover English, आप बनाना चाहें तो पीछे पीछे से घर पे भी बना सकते हैं और बाद में अपने आंसर मैच कर सकते हैं। हालांकि साथ साथ सॉल्व करें तो ज़्यादा बेटर रहेगा मुझे लगता है। करें जी शुरुआत, रेडी भाई सभी? चलिए जी शुरुआत करते हैं। तो वन बाय वन क्वेश्चन आपके सामने आता रहेगा, है ना, आराम से मस्ती से बनाइए। वन बाय वन क्वेश्चन आता रहेगा, वीडियो को पॉज करना, खुद बनाना और मैं उसकी अप्रोच सिखाता हूँ, ठीक है दोस्त। चलें, चलो जी, तो पहला क्वेश्चन आपके सामने फटाफट से बनाओ। I hope बना लिया होगा। इसका जो आंसर है आपके सामने थर्ड है। क्यों होगा? My sister will write an application, my sister will write an application. आपको ना Active Passive में बस किस पे ध्यान देना है, आपने वर्ब पे ध्यान देना है। जितना ज़्यादा आप वर्ब पे फोकस करोगे उतना जल्दी आप आंसर निकालोगे, क्योंकि Active Passive आपको पता है वॉइस क्या है, वर्ब ही तो है, वर्ब ही वॉइस है, वॉइस ही वर्ब है, आपको पता है, यस और नो। तो my sister will write an application, आपको पता है will plus first form, इसका पैसिव क्या बनता है, will be plus third form बनता है। ढूंढ लीजिए कहाँ पे है, सिर्फ यहाँ पे और कहीं पे भी नहीं है, तो थर्ड आंसर है। फटाफट से आगे चलेंगे, ज़्यादा वक्त ज़ाया नहीं करेंगे। अगला क्वेश्चन जल्दी से बनाइए। I hope बना लिया होगा। The audience laughed at, the audience laughed at the comedian. तो आपको पता है लाफ्ड मतलब वर्ब की कौन सी फॉर्म है, सेकंड फॉर्म है। अच्छा, आप चाहें तो स्पीड को बढ़ा भी सकते हैं, आप स्पीड को 1.5x भी कर सकते हैं अगर आपको जल्दी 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 करना है, 1.25 पे भी कर सकते हैं, ठीक है। तो वर्ब की सेकंड फॉर्म चेंज होती है वॉज वर प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म में। तो ढूंढ लीजिए वॉज वर थर्ड फॉर्म कहाँ पे है, यहाँ पे है, यहाँ पे है, यहाँ पे और यहाँ पे है। बाकी सारे गलत क्यों है? लाफ्ड एट साथ रहेगा, आपको पता है जो प्रेपोजिशन है ये इसके साथ ही रहेगी, लाफ्ड एट फ्रेजल वर्ब है, तो यहाँ पे है और यहाँ पे है, मतलब बाय वाला ऑप्शन या गलत हो गया। और उसके बाद ऑडियंस लिखा हुआ है, एवरी वन नहीं लिखा हुआ, तो हमारा सेकंड आंसर हो गया, कॉमन सी बात है। तो वर्ब का सेकंड फॉर्म को बनता है वॉज वर प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म में।
The teacher told him to collect assignment. Told लिखा हुआ, टोल्ड फिर से वर्ब की सेकंड फॉर्म, ये चेंज होगा वॉज वर थर्ड फॉर्म में, सिर्फ यहाँ पे और कहीं पे भी नहीं है, मतलब फर्स्ट आंसर है। चलें आगे, चलिए जी अगला question, I am observing the animals. जैसे ही मैं बोल रहा हूँ वीडियो को पॉज करो आप, हाथों हाथ यहीं बनाओ फिर आंसर देखो। एम ऑब्जर्विंग है, एम ऑब्जर्विंग मतलब इज एम आर के साथ I N G change होगा, is am are being plus verb की थर्ड फॉर्म में, यस और नो। तो is am are being plus verb की थर्ड फॉर्म सिर्फ यहीं पे है और कहीं पे भी नहीं है। यहाँ पे भी है, एनिमल्स प्लूरल है तो ऑफ कोर्स are वाला यूज करेंगे, थर्ड आंसर है। समझ में आया क्या? चलें जी, चलिए। One can achieve reward by hard work. आपने यहाँ पे नोट किया can modal verb के साथ फर्स्ट फॉर्म आई हुई है, तो ये चेंज होता है modal plus be plus verb की थर्ड फॉर्म में। सेम मॉडल ही यूज होगी, सेम मॉडल है, बी है और वर्ब की थर्ड फॉर्म है, तो मतलब फोर्थ आंसर है, reward can be achieved by hard work. समझ में आया क्या? She expects good news, expects लिखा हुआ है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस या ई एस है, ये चेंज होता है is am are plus verb की थर्ड फॉर्म में, कहाँ पे है? सिर्फ यहाँ पे है, मतलब फर्स्ट आंसर है। Good news is expected by her, yes और no. Somebody hit the beggar with a stone, hit verb की सेकंड फॉर्म है। सर सेकंड फॉर्म कैसे है? तीनों फॉर्म सेम होती है, हिट हिट हिट। सर ये सेकंड फॉर्म ही क्यों है? क्योंकि अगर ये फर्स्ट फॉर्म होती तो समबडी लिखा हुआ है, इसे हिट्स होना चाहिए था, ये फर्स्ट नहीं है। ये थर्ड फॉर्म भी नहीं है क्योंकि सब्जेक्ट के डायरेक्ट बाद थर्ड फॉर्म नहीं आती, तो बची कौन सी? ये सेकंड फॉर्म है। सेकंड फॉर्म चेंज होती है वॉज वर प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म में, जो कि ये रहा वॉज वर थर्ड फॉर्म, ये रहा, ये दोनों तो नहीं होंगे। अब जब किसी भी इंस्ट्रूमेंट की बात करते हैं तो हम इंस्ट्रूमेंट के लिए विद यूज करते हैं, ना कि बाय यूज करते हैं। बड़ा कॉमन सा ये फैक्ट है, है ना। जैसे कि आपको किसी ने मारा तो आप पर्सन के लिए तो बाय यूज कर सकते हैं, लेकिन जिस इंस्ट्रूमेंट के साथ मारा है ना, he hit me with a stick, ऐसे बोलेंगे, he hit me with a stick, ना कि by a stick. Yes और नो, क्लियर। जैसे I was hit by this person, I was hit by this person, इस पर्सन के द्वारा मुझे हिट किया गया, मारा गया, पीटा गया। With a rod, with a stick. जब भी कोई इंस्ट्रूमेंट से पीटते हैं तो हम लोग विद यूज करते हैं, बाय नहीं, तो ध्यान रखिएगा। The beggar was hit with a stone, person होता तो बाय यूज करते हैं। I hope मेरा पॉइंट क्लियर हो गया। चलें जी, चलिए। He gave her promotion happily, he gave her promotion happily. आपको यहाँ पे ये वर्ब की सेकंड फॉर्म है, चेंज होगा was were plus third form में, जो कि कहाँ पे एक तो यहाँ पे है और एक यहाँ पे है और एक यहाँ पे भी है, ये वाला तो नहीं होगा। अब आपको पता है कोई हर प्रमोशन कोई ऑब्जेक्ट थोड़ी है कि आप हर प्रमोशन को नीचे उठा लोगे, हर प्रमोशन कोई चीज थोड़ी है यार। He gave her promotion happily, उसने उस लड़की को प्रमोशन दिया हैप्पीली। कोई हर प्रमोशन एक साथ कोई वर्ड थोड़ी है, दो अलग अलग वर्ड हैं, तो आप हर प्रमोशन को नीचे थोड़ी उठा सकते हो। मतलब पहला आंसर है she was given promotion happily by him, उसे प्रमोशन दिया गया उसके द्वारा बड़ी खुशी से। कोई हर प्रमोशन ऑब्जेक्ट थोड़ी है, सीधा उसको उठा लोगे। यहाँ पे ये अलग वर्ड है, ये अलग वर्ड है, तो जब अलग अलग है तो इसको नीचे लेके आओगे, ये शी बनेगा, ये सेकंड फॉर्म है, ये चेंज होगा वॉज वर थर्ड फॉर्म में। क्या मिला? प्रमोशन। कैसे मिला? हैप्पीली, और ही को बाय के साथ वहां हिम बनाओगे। बेसिक सा आंसर था। जल्दी से बनाएंगे दोस्त, जल्दी बनाओ।
When we reach the beach the fisherman were offloading the fish. आप एक चीज नोट कीजिए कि when we reach the beach सब में सेम है। अगर सब में सेम है तो आपको आगे वाला चेक करना है। वर ऑफलोडिंग लिखा हुआ है, वर ऑफलोडिंग मतलब वर प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी, ये चेंज होगा were plus was were plus being plus verb की थर्ड फॉर्म में। यस और no? Was were plus being plus verb की थर्ड फॉर्म में, जो कि फर्स्ट में है was were being plus third form है, यहाँ नहीं है। Was were being plus verb की थर्ड फॉर्म थर्ड में भी है और यहाँ पे भी नहीं है, तो मतलब या तो आंसर है फर्स्ट या तो है हमारा थर्ड। अब भाई आंसर क्या होना चाहिए, the fish were being offloaded या fisherman were being offloaded? Fisherman subject है तो ये पीछे चला जाएगा ना, ऑब्जेक्ट बनेगा ना, तो फिशरमैन दोबारा यहाँ पे कैसे लिखा जाएगा पैसिव में? आपको पता है ना सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट बनता है, तो ये यहीं कैसे रहा? फर्स्ट आंसर है आपका, क्योंकि ऑफ कोर्स फिश अब पहले आएगा और फिशरमैन पीछे जाएगा, फिश पहले आएगा फिशरमैन पीछे जाएगा, तो फिश पहले आएगा फिशरमैन पीछे जाएगा, सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट को आगे पीछे नहीं करते। आप देख रहे हैं कि मैं कैसे बना रहा हूं, मैं बस वर्ब को पकड़ रहा हूं, पूरा पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। The trophy might be won, might be won already passive, आपको पता है कि बी प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, मतलब आपको एक्टिव बनाना है, तो एक्टिव बनाने के लिए इसका माइट प्लस वर्ब का फर्स्ट फॉर्म बनेगा। अब ढूंढ लो भाई माइट प्लस फर्स्ट फॉर्म सिर्फ यहाँ पे है, मतलब आपका थर्ड आंसर है। रुको भाई यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है, लेकिन आपको पता है कि बाय अस है तो मतलब वी उधर जाएगा, ट्रॉफी इधर जाएगा, तो ये वाला चूज करेंगे, थर्ड आंसर है, क्योंकि ट्रॉफी को उधर भी तो भेजना है पैसिव में, पैसिव से एक्टिव बनाओगे तो सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट तो आगे पीछे करोगे ना भाई, कॉमन सी चीज है। तो we might win the trophy, समझ में आ रहा है ना सबको? कॉन्सेप्ट पढ़े हैं तो बहुत ईजी चीज है। Anurag has been transferred to Mumbai, हाँ भाई हैज बीन ट्रांसफर्ड है तो उसका बनेगा हैज हैव प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म, क्योंकि वो ऑलरेडी पैसिव है, पैसिव है तो एक्टिव में चेंज करना है। हैज हैव थर्ड फॉर्म जल्दी से ढूंढो भाई कहाँ पे है, कहाँ पे, कहाँ पे, सिर्फ यहाँ पे और यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है, मतलब फर्स्ट आंसर है भाई। They have transferred Anurag to Mumbai. अब आप सोच रहे हो कि दे कहाँ से आया, तो किसी के द्वारा किया गया होगा, उसको पैसिव में नहीं लिखा लेकिन एक्टिव में लिख दिया। अच्छा उनके, उन्होंने ट्रांसफर किया अनुराग का मुंबई। अब जिन्होंने किया वो थोड़े से अनिश्चित थे इसलिए पैसिव में नहीं लिखा था, लेकिन एक्टिव बनाते वक्त उन्होंने लिख दिया, तो वो उनकी श्रद्धा है, आपने तो बस वर्ब को पकड़ना है कि कैसे चेंज हो रहा है, है ना। येस और नो। चले भैया आगे, चलिए अगला, एक सेकेंड, हाँ जी। After the food was eaten the dishes were washed by us. बनाओ भाई जल्दी बनाओ। तो वॉज ईटन लिखा हुआ है, वॉज ईटन का सेकंड फॉर्म में चेंज होगा क्योंकि ये ऑलरेडी पैसिव है, वॉज वर थर्ड फॉर्म, तो ये सेकंड फॉर्म में चेंज होगा। सेकंड फॉर्म यहाँ पे और यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है और यहाँ नहीं है। और आगे वर वॉश्ड लिखा हुआ है, फिर से ये सेकंड फॉर्म में जाएगा क्योंकि ये ऑलरेडी पैसिव है, आपको चाहिए एक्टिव, तो एक्टिव में देखो फिर से आगे सेकंड फॉर्म है। यस और नो, तो मतलब आपका फर्स्ट आंसर है, दोनों को चेंज कर रहा है कि after we ate the food we wash the dishes.
Yes और no? After the food was eaten the dishes were washed by us. दोनों को, दोनों पैसिव को दोनों एक्टिव में चेंज कर दिया। चलें भैया आगे, पक्का? चलो। Our cat was teasing the dog next door. Was teasing लिखा हुआ है, was were I N G है, ये चेंज होगा was were being plus verb की थर्ड फॉर्म में। तो was were being plus third form सिर्फ थर्ड में और कहीं नहीं है, मतलब यही आंसर। आप देख रहे हो कितना आसान है, इतना ही आसान एग्जामिनेशन में आता है। Before I could ride my bike I had to repair the puncture. Before I could ride सब में सेम है, आई हैड टू रिपेयर करना है तो had to plus first form है, तो ये चेंज होता है had to be plus third form में, पढ़ाया हुआ है। Had to be plus third form कहाँ पे, सिर्फ यहाँ पे, बाकी सारे गलत हैं, फर्स्ट आंसर है। चलें जी, चलो जी बनाओ भाई। They consider that India holds the key to success of democracy in the world. They consider, आपको याद होगा they consider, people think, हम ऐसे बोलते थे, है ना। It is, it is considered, क्योंकि देखो फर्स्ट फॉर्म है ना, ये फर्स्ट फॉर्म है, तो फर्स्ट फॉर्म चेंज होता है is am are third form में, बस आप यही ढूंढ लो, is am are third form ढूंढ लो, क्योंकि देखो पैसिव तो इन्होंने बनाया हुआ है, खुद ही बनाया, आपको बनाने की जरूरत नहीं है, बने बनाए ऑप्शन है। तो is am are third form कहाँ पे, एक तो यहाँ पे और एक यहाँ पे है, यहाँ नहीं है और यहाँ नहीं है। अब आगे एज इट इज रहना चाहिए, आपको पता है, क्योंकि आप होल्ड्स को इज होल्डिंग में कैसे चेंज कर सकते हो भाई, तो जो लिखा वही का वही लिखा रहेगा ना। तो ये कोई Active Passive में कब से होल्ड्स होल्डिंग में चेंज होने लग गया, नहीं होता ना। फर्स्ट आंसर है, बनाओ और आगे चलो। एग्जामिनेशन में लगातार क्वेश्चंस आते हैं, तो इतना टाइम नहीं होता है कि एक चीज़ को मैं चेक करूँ वहाँ पे ना, आपने चेक करना है इतना, हाँ एक बार मेक श्योर करना है, लेकिन इतना समय नहीं बताना एक एक वर्ड को मैच कर रहे हो ना, आप वर्ब को पकड़ो और आंसर निकालो, दैट इज इट. क्योंकि Active Passive सारा वर्ब का खेल है। अभी आप देखो सौ क्वेश्चन हम कैसे बनाएंगे, फ्लो में आपको मजा आ जाएगा। Did you hear what was said by her. अब डिड यू हेयर को डिड यू हेयर ही लिखना पड़ेगा, यू को शी थोड़ी करोगे, नरेशन थोड़ी चल रहा है। एक तो बहुत बच्चे इसमें भी कंफ्यूज हो जाते हैं, रूल लगाने होते हैं नरेशन के लगा देते हैं वॉइस के, लगाने होते हैं वॉइस के लगा देते हैं नरेशन के, तो ऐसे नहीं करना है। Did you hear, did you hear ही रहेगा। अब आगे व्हाट वाज सैड है, तो ये ऑलरेडी पैसिव है, तो ये सेकंड फॉर्म में जाएगा ना, सेकंड फॉर्म का ही passive was were third form होता है, तो भाई सेकंड फॉर्म इन दोनों में कहाँ है, यहाँ पे है, तो मतलब थर्ड आंसर है। When big tech companies owned your phones, they could make money on all sort of services. अब आप नोट कीजिए कि when big tech companies owned, owned मतलब सेकंड फॉर्म चेंज होगा was were third form में, ढूंढ के निकालो, देखो यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे है, देखो यहाँ है, वर बीइंग थर्ड फॉर्म तो नहीं हो सकता इसका। और बताओ, यहाँ तो ओन का ओन्ड ही लिखा हुआ है, तो मतलब सिर्फ सेकंड आंसर होगा। चेक कर लो आप, मैंने पढ़ा पूरा नहीं पढ़ा ना बच्चे, पूरा वो when your phones are owned by big tech company, आगे भी देख रहे हैं भाई कुड मेक मनी, वो कुड आएगा क्या आएगा भाई, इतना नहीं देखना है। आप बस वर्ब पकड़ो ऊपर, आपको वर्ब पहचाननी आती है तो आपको सब आता है, आती है ना वर्ब पहचाननी, सिखाया हुआ मैंने आपको, बेसिक्स की क्लासेस प्लेलिस्ट बनाई हुई है, पूरी प्लेलिस्ट को देखो, सब बताया हुआ है, सब्जेक्ट कैसे आइडेंटिफाई करते हैं, वर्ब कैसे करते हैं, ऑब्जेक्ट कैसे करते हैं। ऑन पकड़ा, सेकंड फॉर्म है, ये चेंज होगा, वॉज वर थर्ड फॉर्म में, सिर्फ यहीं पे ये आंसर है और कहीं पे भी नहीं है अभी।
Researchers have found that employees who have friends at the office are generally happier in their job. Have found को पहले देखो किसने चेंज किया है क्या, तो have found change होगा has have been plus verb की थर्ड फॉर्म में। तो भाई ढूंढो, यहाँ है, यहाँ है, यहाँ है, सिर्फ यहाँ है लास्ट में, मतलब फोर्थ आंसर है भाई। यहाँ नहीं था, यहाँ नहीं था, यहाँ नहीं था, has have been third form यहाँ पे है, फोर्थ आंसर है। आगे चलें जी। Air travel can spread a pandemic world wide within days. तो कैन स्प्रेड लिखा हुआ है, can plus first form change होगा कैन बी प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म में। यहाँ है, ये नहीं है, ये नहीं है, ये है। अब बताओ भाई स्प्रेड होती है थर्ड फॉर्म या स्प्रेडेड होती है? तो for your kind information let me tell you, spread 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 तीनों सेम होती है। Hit hit hit, put put put, cut cut cut, shut shut shut. Similarly spread spread spread, ये नहीं है कि ईडी लगा दो जी, सर जी ईडी लगाए बिना तो फील आती नहीं है ना, वर्ब के थर्ड फॉर्म बनती नहीं है ना, है ना, तो स्प्रेड ही रहती है। फर्स्ट आंसर है। Pandemic can be spread world wide within days by air travel. चलें जी आगे दौड़ें जी, चलिए। Their emotionally intense collaboration maximised their creative potential. Maximise मतलब दूसरी फॉर्म चेंज होगा वॉज वर थर्ड फॉर्म में, पहले में है क्या नहीं, दूसरे में है क्या नहीं, तीसरे इधर भी नहीं है, सिर्फ यहाँ पे है। सॉरी पहले में नहीं था, थर्ड में नहीं था, फोर्थ में नहीं था, सिर्फ यहाँ वॉज वर थर्ड फॉर्म, यही आंसर है। He questions the ability of markets to survive without state intervention. He questions, questions मतलब फर्स्ट फॉर्म के साथ S या ES चेंज होगा is am are plus third form में। जरा ढूंढ के निकालो, देखो यहाँ देखो वॉज बीइंग थर्ड फॉर्म है तो ये तो नहीं होगा, इधर तो कुछ है ही नहीं भाई, ये भी नहीं होगा। हमें is am are plus third form चाहिए। देखो ये रहा is am are plus third form और इधर भी है is am are plus third form, तो या तो ये होगा या तो ये होगा। अब आर आएगा या इज आएगा ये डिपेंड करता है सब्जेक्ट पे। सब्जेक्ट है एबिलिटी, आपको पता है ना, क्योंकि मार्केट की जो एबिलिटी है जिसमें सर्वाइव करना है विदाउट स्टेट इंटरवेंशन के, उसको क्वेश्चन किया गया है। एबिलिटी को, ability itself is a singular, uncountable होता, अनकाउंटेबल होता है, नहीं काउंट तो होता है लेकिन एबिलिटी सिंगुलर है, एबिलिटी इज प्लूरल होता है, काउंटेबल होता है ये, ठीक है, लेकिन है तो सिंगुलर, सिंगुलर है तो क्या यूज करेंगे, इज यूज करेंगे। चौथा आंसर है। आपको मैंने ये भी सिखाया था, आपको ध्यान हो तो, कि ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज में प्रेपो, फिर प्रेपो के ऑब्जेक्ट, ये तो इन्फिनेटिव आ गया। विदाउट इंग्लिश लैंग्वेज में प्रेपो, फिर ये प्रेपो के ऑब्जेक्ट। अब आगे आई हुई है वर्ब, उसको चाहिए होगा सब्जेक्ट, वो एबिलिटी है और वो सिंगुलर है इसलिए इज लगाया। जिसको नहीं समझ में आ रहा वीडियो को घुमा घुमा के देखो कि मैं कर क्या रहा हूँ। लो क्वेश्चन को देख के डरो मत, एक तो सर इतने लेंदी क्वेश्चन, लेंदी नहीं है भाई, बहुत आसान है, आपको तंग करेगा, छेड़ेगा, तड़पाएगा, रुलाएगा, लेकिन आपको आते हैं कॉन्सेप्ट, वही बच्चों वाली चीज़ों को बस बड़े बड़े सेंटेंसेस में पिरोस के देगा, क्योंकि वो आपकी एक तरीके से एक चेक करता है विल, या कह लीजिए चेक करता है कि आप कितना डरते हैं, है ना। Innovators who are furthering the beneficent uses of advanced AI should avoid scenarios where a machine takes over. अब देखो इनोवेटर्स who are furthering, देखो एक तो ये वर्ब मुझे कहीं पकड़ में आ रही है, ठीक है। Innovators who are furthering the beneficent uses of advanced AI should avoid, should avoid एक ये दिखाई दे रही है, तो पहले शुड अवॉइड को पकड़ते हैं। शुड अवॉइड मतलब शुड प्लस फर्स्ट फॉर्म, ये चेंज होगा should be plus third form में। पहले ये ढूंढो कि शुड बी अवॉइडेड कहाँ लिखा हुआ है, तो शुड बी अवॉइडेड एक तो यहाँ पे है, यहाँ नहीं है क्योंकि यहाँ शुड हैव बीन अवॉइडेड है, तो ये नहीं बन सकता। शैल बी अवॉइडेड नहीं हो सकता, इसके अंदर है देखो शुड बी अवॉइडेड एक यहाँ पे है, तो मतलब या तो आंसर होगा फर्स्ट और या तो आंसर होगा फोर्थ। अब देखते हैं भाई क्या क्या किसने किया हुआ है। Scenarios where a machine takes over should be avoided by innovators who are furthering, तो उसने आर फर्दरिंग को आर फर्दरिंग लिख दिया। अच्छा चेंज करता तो इसका भी करता, चेंज नहीं किया उसकी शर्त है। इसमें देखें scenario where a machine takes over by a machine should be avoided by innovators who have been furthering, गलती होगी यहीं पे। अब आप मुझे बताओ आर फर्दरिंग मतलब is M R I N G का has have been I N G कब से पैसिव बनने लगा? अगर चेंज करना था तो पूरा करना था ना, तो मतलब फोर्थ वाला आंसर आपका नहीं होगा, मतलब फर्स्ट आंसर है। चेक करें, फर्स्ट आंसर है। समझ में? या तो करेगा तो दोनों का करेगा या वो किसी एक का करेगा। आप चेक कर लीजिए, जब उसने शुड अवॉइड को शुड बी अवॉइडेड किया है, पैसिव है, तो ये देखो इसमें नहीं है, इसमें नहीं है और यहाँ पे था, तो मैंने अभी तक इनको शॉर्ट लिस्ट कर लिया। फिर एक और वर्ब थी आर फर्दरिंग, मैंने देखा या तो आर फर्दरिंग का आर बीइंग फर्दर्ड होना चाहिए या ऐसे का ऐसा लिखा रहना चाहिए। अब आप देखो यहाँ पे हैव बीन फर्दरिंग कर दिया, कैसे कर दिया, ये कौन सा पैसिव है? तो ऑफकोर्स फर्स्ट आंसर है। समझ में आया बेटा? चलें। Are liberals and populist just searching for a new master? Liberals आपको पता है जो लिबर्टी में विश्वास करते हैं, इक्वालिटी में विश्वास करते हैं, सबके पास फ्रीडम होनी चाहिए, आज़ादी होनी चाहिए, जो वो चाहते हैं करना, मतलब जो भी इंसान कुछ भी करना चाहता है हर इंसान के पास लिबर्टी होनी चाहिए। ऐसे लोग इस इस चीज़ को जो सपोर्ट करते हैं उसे लिबरल्स कहते हैं। At the same time populist क्या होता है? पॉपुलिस्ट एक ऐसा इंसान होता है या ऐसा लीडर होता है जो आजकल जो चीज़ें चल रही हैं उसको ज़्यादा सपोर्ट करता है, या आप कह लीजिए कि जैसे कोई लीडर है, कोई पॉलिटिशियन है और वो वही बातें करता है जो बातें ज़्यादा पॉपुलर है या जो जनता को पसंद है, सही गलत को नहीं देखता है। जनता ने कहा टैक्स माफ़ कर दो भाई, या फिर फार्म लोन को वेव कर दो, है ना, किसानों का कर्जा माफ़ कर दो, तो बस हाँ जनता ने कहा है तो किसानों का कर्जा माफ़ कर दो, उस चीज़ के पीछे पड़ जाएगा। तो जो पॉपुलर चीज़ों को सपोर्ट करे, ये ना देखे क्या सही है क्या गलत है, बस पावर में आने के लिए जो पॉपुलर चीज़ों पे बात करे, बस जो ट्रेंड में चल रही है, जो जनता कह रही है बस वही बोल दिया, यस और नो, चाहे सही हो गलत हो उससे कुछ फर्क नहीं पड़ता, पॉपुलिस्ट इंसान है। Are liberals and populist just searching for a new master? आपने देखा आर और I N G, तो is am are I N G change होगा is am are being plus third form में, भले ही इंटेरोगेटिव क्यों ना हो। तो is am are being plus third form ढूंढ के निकालो कहाँ पे है। देखो फर्स्ट में है, बीइंग कहाँ है बताओ मुझे, इसमें है आर बीइंग और थर्ड फॉर्म, इसमें नहीं है, देखो इसमें है इज बीइंग और थर्ड फॉर्म। अब बताओ जी क्या करेंगे? अरे जब एक्टिव से पैसिव बनाते हैं तो भाई ये वाली चीज़ इधर जाएगी और ये वाली चीज़ इधर नहीं आएगी, तो मास्टर इधर आएगा, लिबरल्स उधर जाएगा। तो अब आप दोनों में से ढूंढ लो कि मास्टर कहाँ पे है, लिबरल्स तो उधर जाना चाहिए था ना, ये गलत हो गया, यहाँ पे फोर्थ आंसर है। दोबारा देखो क्या किया, is am are I N G को चेंज करना था is am are being plus third form में, जो कि फर्स्ट में नहीं था, सेकंड में था, थर्ड में नहीं था, फोर्थ में था। फिर मैंने देखा भाई ये चीज़ इधर जाएगी और ये मास्टर इधर आएगा, तो भाई मास्टर इधर आएगा तो मास्टर इधर, यहाँ पे ये रहा फोर्थ आंसर, क्योंकि लिबरल्स को अपनी जगह पे कैसे रख दिया भाई, Active Passive में सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट चेंज नहीं करते, आगे पीछे नहीं करते क्या। चलो, to understand global warming and the ozone you hole ozone hole you need science, you need science, need science, first form change होगा is am are plus third form में, ढूंढ के निकालो भाई। वॉज नीडेड नहीं है, ये नहीं है, ये नहीं है, सिर्फ यही है, फोर्थ आंसर है। देख रहे हो आप कितना आसान है, मतलब <laughs> चुटकियों में मिनट मिनटों भी सेकंड में आंसर आ रहा है, मिनट तो बहुत दूर बड़ी बात होगी भाई। चलो, the ideology of our time has embraced, has embraced, has plus verb की थर्ड फॉर्म, तो जी चेंज होगा has been plus third form में। ढूंढ के निकालो has been, has been third form यहाँ है, ओके ओके, हैज एम्ब्रेस्ड आ गया, यहाँ नहीं है, okay okay okay, have been third form हो सकता प्लूरल में हो क्या पता, और इधर इधर विल भी आ गया, गलत हो गया, तो मतलब या तो आंसर थर्ड है या तो फर्स्ट है। अब आइडिया मेन सब्जेक्ट है, that is considered to be a singular, so you need has, have कैसे आ जाएगा मेन सब्जेक्ट जब आइडिया है तो, तो आंसर आ गया। समझ में आ रहा है सबको अच्छे से? चलो फटाफट से अगला क्वेश्चन जल्दी से बनाओ। चलें जी बना लिया, आज ये देखते हैं। Every passing vehicle was being thoroughly checked, was being thoroughly checked मतलब was being third form, was being third form already passive है, ये चेंज होगा एक्टिव में, मतलब वॉज वर I N G में। चेक करो भाई वॉज वर I N G कहाँ पे है, वॉज वर I N G यहाँ पे है और और यहाँ नहीं है, और वॉज वर I N G यहाँ पे है और और यहाँ नहीं है। अब बताओ भाई फर्स्ट आएगा या सेकंड आएगा? तो of course every pass passing vehicle आगे इधर जाएगा और जो गार्ड्स हैं वो इधर की तरफ आएंगे, तो स्टार्टिंग में गार्ड्स होना चाहिए, स्टार्टिंग में गार्ड्स होना चाहिए, यहाँ नहीं है मतलब फर्स्ट में है तो फर्स्ट आंसर है। समझ में आया क्या? दोनों चीज़ें देखनी है आपने, वर्ब भी चेक करनी है, वर्ब अगर मैच हो रही है किन्हीं दो ऑप्शंस में तो फिर सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट आगे पीछे करना है, है ना। यही दो तीन चीज़ें हैं। Do not buy medicine without a doctor's prescription, बना लिया भाई। चलिए, तो डू नॉट बाय मेडिसिन कह रहा है कि मत खरीदो भाई दवाइयाँ बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के, जब तक वो सलाह आपको ना दे। एक तरीके का सजेशन है, डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं, सजेशन देते हैं। सजेशन के लिए should not plus third form use करते हैं ना, should not be plus verb की थर्ड फॉर्म या शुड बी प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म। कहाँ कहाँ पे, सिर्फ यहीं पे, यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है, है ना। Medicine should not be bought without the doctor's prescription. याद है मैंने इंपेरेटिव सेंटेंस वाले पैसिव में आपको सिखाया था कि जैसे एक आपको याद होगा love the kids, the kids should be loved, है ना। जब भी एडवाइस देते हैं, सजेशन देते हैं तो should be plus third form use करते हैं। फर्स्ट आंसर है। चले जी, the children were brought up with great care, were brought up, were brought up मतलब ऑलरेडी पैसिव है ना, बी प्लस थर्ड फॉर्म। तो ये चेंज होता है बच्चे सेकंड फॉर्म में। सेकंड फॉर्म यहाँ है, नहीं है, यहाँ पे है, यहाँ पे है और यहाँ नहीं है। और देयर चिल्ड्रन फिर वहाँ जाएगा, मतलब समझ में आ रहा है, शुरू में देयर चिल्ड्रन नहीं होना चाहिए, यहाँ पे शुरू में देयर चिल्ड्रन है मतलब थर्ड आंसर है। अब आप सोच रहे हो कि सर ये दे कहाँ से आया? अरे भाई आगे अगर नहीं लिखा हुआ तो अंडरस्टूड है कि किसी के द्वारा तो ब्रॉटअप हुए होंगे, किसी के द्वारा तो अपब्रिंगिंग हुई होगी, किसी के द्वारा तो बच्चों को पाल पोस के बड़ा किया होगा। तो आप समझ पा रहे हैं ना, वर्ब सही होनी बहुत ज़रूरी है। देखो वर्ब ब्रॉट था, सेकंड फॉर्म चाहिए थी हमें, ये ऑलरेडी पैसिव था, सेकंड फॉर्म कहाँ पे है? यहाँ नहीं है, यहाँ पे था और यहाँ पे था। अब सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट को आगे पीछे भी तो करोगे ना, तो देयर चिल्ड्रन को देयर चिल्ड्रन यहाँ कैसे लिखे रहने दे सकते हो? तो उन्होंने ब्रॉटअप किया their children with great care, कोई पेरेंट्स होंगे तो they brought up their children with great care. अब इसका क्या बनना चाहिए? इसका यही बनना चाहिए their children were brought up with great care by them. By them उन्होंने नहीं लिखा, उनकी मर्जी है भाई, पैसिव में ऊपर वो बाय देम लिखते तो लिख देते भाई, तो लेकिन हमें अंडरस्टूड चीज़ें समझनी है कि कैसे निकल रहा है answer. At night lock the outer gate, at night lock the outer gate, verb की फर्स्ट फॉर्म से शुरू हो रहा है, इंपेरेटिव है, इंपेरेटिव या तो सजेशन या ऑर्डर या फिर रिक्वेस्ट। तो रिक्वेस्ट तो लग नहीं रहा है मुझे, रिक्वेस्ट होता तो कुछ प्लीज़ वगैरह का सेंस देते। The outer gate is requested to be locked, और दूसरी बात इज रिक्वेस्टेड के बाद टू के बाद फर्स्ट फॉर्म आता है, आपको पता हो तो। टू बी लॉक्ड क्या है? या तो ये पैसिव बनाओ या इधर पैसिव बनाओ, दो दो पैसिव इसमें कैसे बन रहे हैं? लॉक द आउटर गेट का अगर रिक्वेस्ट बनाते तो पहली बात तो है ही नहीं है, रिक्वेस्ट तो आप बना ही नहीं सकते, कहीं पर रिक्वेस्ट का सेंस ही नहीं आ रहा। दूसरा पैसिव बनाने के लिए आपको बी प्लस थर्ड फॉर्म होना मैंडेटरी है, बोलो हाँ। तो यहाँ पे है, यहाँ पे है और यहाँ पे है, लेकिन बनेगा कौन सा? मेरे ख्याल से लॉक द आउटर गेट में आपको ऑर्डर दिया जा रहा है ना, ऑर्डर। तो ऑर्डर में जैसे याद है आपको शट द डोर, तो ये वही तो हो गया lock the outer gate, shut the door, दरवाजा बंद करो। तो इसमें भी तो दरवाजा बंद करने की बात बोल रहा है, बस ताला लगाने की बात बोल रहा है और बाहर वाला गेट है। तो शट द डोर का क्या बनता था? Let the door be shut. तो लॉक द आउटर गेट का क्या बनेगा? Let the outer gate be locked, let the outer gate be locked, यही बनेगा ना। देखो let the outer gate be locked, of course कौन सा आंसर बनेगा? थर्ड बनेगा ना, चेक करो, थर्ड आंसर है भाई। बाकी क्यों नहीं है भाई? ये लेट वाला स्ट्रक्चर नहीं है, आपको पता है ऑर्डर में लेट वाला स्ट्रक्चर चाहिए होता है ना, यहाँ पे है। रिक्वेस्ट की तो बात हो ही नहीं रही है, तो मतलब थर्ड आंसर है। Do not park your car in front of my house, फिर से डू नॉट आया, मतलब ये भी इंपेरेटिव है।
तो सजेशन दे रहा है ना कि भाई मत पार्क करो यार, तो नीड नहीं, कुड नहीं, शुड नॉट बी पार्कड यहाँ पे है, शुड नॉट बी पार्कड यहाँ पे है। तो भाई अब आपको वर्ब तो मिल गई है, अब क्या करें, your car should not be parked होता है या my house should not be parked है? किसे पार्क नहीं करना है, कार को नहीं करना है ना भाई, सेकंड आंसर है, हाउस कैसे पार्क होगा भाई। चलिए, please show me my son's mathematics notebook. Please show me मतलब रिक्वेस्ट है, रिक्वेस्ट है, रिक्वेस्ट के लिए तो भाई आप क्या करें भाई, please show me, show me first form है तो ये चेंज होगा, बी प्लस थर्ड फॉर्म तो होना चाहिए पैसिव में, देखो ये बात तो पक्की है, है ना। शो फर्स्ट फॉर्म में शुरुआत हो रही है, इंपेरेटिव सेंटेंस है, तो पैसिव में बी प्लस थर्ड फॉर्म तो कंफर्म्ड है, ये होना चाहिए। बी प्लस थर्ड फॉर्म कहाँ कहाँ पे है, यहाँ पे है, यहाँ पे है, यहाँ पे भी है, और मे प्लीज़ बी शोन यहाँ पे भी है। अब भाई क्या करें क्या करें, और कोई ढूंढना पड़ेगा। I will please be shown, I may please be shown. अच्छा, my son's mathematic notebook was please shown to me, okay, और my son may please be shown, इसमें मुझे मिल गया एक आइडिया बढ़िया वाला। रिक्वेस्ट वाली बात होती है तो हमको पता है कि हम मे का यूज़ करते हैं, आपको पता है प्लीज़ की बात हो रही है, रिक्वेस्ट की बात हो रही है। जैसे आपको याद है बचपन में हम टीचर को बोलते थे may I go to toilet, कभी आप ऐसे बोलते थे will I go to toilet? नहीं ना, may I go to drink water ma'am, हम लोग यूज़ करते हैं ऐसा। तो ऐसे ये हाथ क्यों करते थे दो बार, मेरे को तो ये समझ में आता है, अभी भी देखो मैं करके दिखा रहा हूँ, ये डीपली इनग्रेन्ड है हमारे माइंड के अंदर ना, may I go to toilet. तो बेसिकली मे का यूज़ हम करते हैं रिक्वेस्ट के लिए, तो विल वाला तो यूज़ नहीं होगा। बोलो हाँ, येस और नो, हाँ कि ना। और उसने बोला please show me my son's mathematics notebook, तो ऑफ कोर्स जो ये है वो यहाँ पे आएगा, जो मी है इधर आएगा तो आई बनेगा। आई कहाँ पे है, सिर्फ यहाँ पे, तो मतलब सेकंड आंसर है। चेक करो, आ गया, नहीं समझे मेरी बात। देखो फर्स्ट फॉर्म था, आपने यूज़ किया, फर्स्ट फॉर्म है, रिक्वेस्ट की बात हो रही है तो मे का यूज़ करेंगे, विल का तो नहीं करेंगे। दूसरा आपको पता है कि जो मी है ये इधर आके आई बनेगा, तो I may please be shown. अब देखो बी प्लस थर्ड फॉर्म भी आ गया, मे रिक्वेस्ट के लिए भी यूज़ होता है, है ना। I may please be shown my son's mathematics notebook, कृपया करके मुझे दिखाई जाए मेरे बेटे की मैथ की किताब या कॉपी जो भी है। अच्छा नीचे वाले क्यों नहीं है, my son's mathematics notebook was please shown to me, my son's mathematics notebook was please shown. अब देखो वॉज शोन कैसे, देखो आपने मेरी बात समझे, ये इंपेरेटिव सेंटेंस है, इंपेरेटिव सेंटेंस में आप वॉज वर थर्ड फॉर्म कैसे बना सकते हैं। अच्छा फर्स्ट फॉर्म भी है अगर मान लो, तो फर्स्ट फॉर्म का passive was were third form कैसे बन सकता है दोस्त, तो मतलब ये वाला नहीं होगा। अब आप कहोगे सर मे तो हमारा यहाँ पे भी है, लेकिन ध्यान से देखो सेंटेंस क्या सेंस दे रहा है, my son may please be shown the mathematics note, मेरे सन को दिखाई जाए मैथमेटिक्स नोटबुक। हाँ दादा हो गया वो, सन को क्यों दिखानी है, सन को नहीं दिखानी है, उसके पेरेंट को किसी को दिखानी है। वो कह रही कि मुझे दिखाओ मेरे बच्चे की मैथ की नोटबुक। दोबारा देखो, तुम कंफ्यूज तो नहीं होगे, होना ही नहीं है, क्वेश्चन थोड़ा टेढ़ा था वैसे, ठीक है। देखो भाई पहली बात तो शो मी, आप प्लीज़ को मारो गोली, ऐसे है, show me my son's mathematics notebook, दिखाओ मुझे मेरे बेटे की मैथमेटिक्स की नोटबुक। मुझे, मुझे मतलब कोई मम्मी पापा होगा तभी तो माय सन बोल रहा है, या मम्मी है या पापा है, उनको दिखानी है। तो लास्ट वाला तो वैसे ही चला गया कि my son may please be shown, मेरे सन को दिखाई जानी चाहिए मैथमेटिक्स की नोटबुक। ये तो सेंस से ही बाहर हो गया, आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट हो गया, क्योंकि मेरे सन को नहीं दिखानी है, मुझे दिखानी है मेरे सन की मैथमेटिक्स की नोटबुक, तो ये तो बाहर हो गया। अब बचा फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। आपको पता है कि रिक्वेस्ट के लिए हम विल का यूज़ नहीं करते, मे का करते, वो मैंने अभी बताया आपको, ठीक है। तो मे आपका बच्चे यहाँ पे भी है, लेकिन यहाँ पे मे है ही नहीं, और ये वॉज शोन कहाँ से आ गया? फर्स्ट फॉर्म का बना भी रहे हो तो is M R third form बनाना चाहिए था, अगर बन, बनता भी, पहली बात तो वो बनेगा नहीं, लेकिन ये वॉज वर थर्ड फॉर्म कहाँ से बना दिया, तो ये गलत बचा। क्या सेकंड आंसर है? बोलो हाँ, अरे बोलो, है ना। Show these visitors the butterfly form. देखो फिर से वही शो मतलब फर्स्ट फॉर्म है कि इन विजिटर्स को दिखाओ बटरफ्लाई फॉर्म। तो भाई क्या होना चाहिए, सजेशन है यहाँ पे, बी प्लस थर्ड फॉर्म तो मैंडेटरी है पैसिव में, तो पहले तो बी प्लस थर्ड फॉर्म जहाँ जहाँ नहीं है उसे एलिमिनेट करो। देखो भाई यहाँ नहीं है, है ना, इसके अंदर नहीं है, यहाँ पे है और यहाँ पे है। थर्ड फॉर्म क्या होती है शो की? स्प्रेड की याद थी, स्प्रेड स्प्रेड स्प्रेडेड कर दी थी, स्प्रेड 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 होती थी। इसकी बताओ, Show showed shown, third form showed नहीं होती है, शोन होती है, ध्यान रखिएगा, मतलब लास्ट वाला आंसर है। Let these visitors be shown the butterfly form. समझ में आया भाई क्या किया? नहीं समझ में आया तो वीडियो को घुमाओ वापस देखो। One of the passengers was being thoroughly checked, was being checked, तो was being third form already passive है, चेंज होगा वॉज वर आईएनजी में। ढूंढ के निकालो कहाँ है, यहाँ है, नहीं है, ओके ओके ओके, यहाँ नहीं है, वॉज वर आईएनजी यहाँ पे है, वॉज वर आईएनजी यहाँ पे है, लेकिन लेकिन वन ऑफ द पैसेंजर्स शुरू में कैसे आ सकता है, ये पीछे भी तो जाएगा, तो कस्टम ऑफिसर्स जो पीछे वाला है वो यहाँ आएगा, तो custom officers were thoroughly checking, custom officer check कर रहे थे वन ऑफ द पैसेंजर्स, बहुत सारे पैसेंजर्स में से एक को। एक सेकेंड भाई, फ़ोन कहाँ रख दिया, ऐसे लग रहा है फ़ोन बज रहा है, मिल गया। हाँ जी करें जी शुरुआत, चलें आगे। इंपॉर्टेंट कॉल आ गया था माता श्री का, पूछ रही थी कि क्या खाएगा रात में, अभी शाम के टाइम पे मैं ये रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो मैं फिर बताया, मैं कहा मम्मी रिकॉर्डिंग कर रहा था यार, बीच में आपने कॉल कर दिया। तो कहती फिर साइलेंट पे क्यों नहीं रखता है, बता के क्यों नहीं जाता रिकॉर्डिंग कर रहा था, क्योंकि अक्सर मैं उनको बता के जाता हूँ। आज मैं बता के नहीं आया कि रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, ताकि वो बीच में कॉल ना करें या दरवाज़ा ना खटखटाएं। नीचे ही रहते हैं मम्मी पापा, मतलब नीचे घर है, ऊपर ऑफिस बना रखा है। तो वही पूछ रही थी कि क्या खाएगा, तो मैंने कहा क्या पड़ा है घर के अंदर, कहती जो तेरा मन करे वो बना दूंगी। तो मैंने कहा क्या बनाओगे, मैं कहा पनीर बना दो। <laughs> तो कहती कल तो खाया था।
तो मैंने कहा अच्छा फिर दाल बना दो माँ छोलिया की। तो कहती वो परसों खाई थी। तो मैंने कहा फिर और क्या बनाओगे? कहती जो तेरा मन करे। <laughs> भाई बताया तो जो मेरा मन करे वो तो बना नहीं रहे हो आप, फिर वो टिंडे तोरी वो बना दोगे हैं। घिया मेरे को बिल्कुल पसंद नहीं है बिल्कुल भी, और घिया मतलब दस दिन में पाँच दस दिन में से पाँच दिन तो घिया ही बन जाएगा है। क्या करें यार, मम्मी है यार, है ना। लेकिन ऐसी बात नहीं है, पसंद की चीज़ें भी बना देती है। खैर तो चले जी आगे। दूसरा, नीचे घर है ऊपर ऑफिस है, तो फ़ोन साइलेंट पे मैं जानबूझ के नहीं भी रखता हूँ, मतलब कॉल पे ही रखता हूँ। और कारण उसके पीछे ये है क्योंकि देखो हमारे पेरेंट्स भी बड़े होते जा रहे हैं, है ना। हमारी एज बड़ी होती है, अक्सर हम ये भूल जाते हैं कि हमारे पेरेंट्स की एज भी बड़ी होती जा रही है, वो भी बूढ़े होते जा रहे हैं, है ना। तो उनका ख्याल रखना हमारी जिम्मेदारी है। जब आप काम करने लग जाते हैं, जब आपके ऊपर घर की जिम्मेदारियाँ आ जाती है, जब आप एक मैच्योर इंसान रिस्पॉन्सिबल हो जाते हैं, तो आपको डबल ख्याल रखना पड़ता है आपके पेरेंट्स का। उन्होंने अपने टाइम पे आपका रखा, अब आपकी भी जिम्मेदारी है, इसलिए मैं ज़्यादातर कॉल पे ही रखता हूँ। मेरी क्लासेस में आने के बाद मेरी क्लासेस में भी कॉल बजता रहता है, मतलब ज़रूरी नहीं कि मम्मी पापा का आता है, लेकिन कॉल पे ही रखता हूँ, रिंग पे रखता हूँ बेसिकली, साइलेंट पे नहीं रखता हूँ, क्योंकि क्या पता कब कौन से इंपॉर्टेंट चीज़, भाई बूढ़े हो रहे हैं वो भी, है ना, कब क्या ज़रूरत पड़ जाए। तो क्लासेस का क्या है, बीच में छूट भी जाती है, रिकॉर्डिंग टूट भी जाती है, तो कोई बड़ी चीज़ थोड़ी हो गई है यार, माँ बाप से ऊपर कोई चीज़ थोड़ी चली जाएगी। लेकिन खैर वो भी खाने का पूछ रही थी, तो हम अपने टॉपिक पे वापस आ जाएँ, चलें जी, पक्की बात है। चलो, ये जब भी मैं ये वाली बातें करता हूँ ना, मेरे मन में वो वाला गाना आ जाता है, चिट्ठी ना कोई संदेश जाने वो कौन सा देश। बहुत इमोशनल सॉन्ग है यार, है ना। चिट्ठी ना कोई संदेश जाने वो कौन सा देश जहाँ तुम चले गए। उसमें एक लाइन अगर आपने सुनी होगी, एक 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 आवाज़ तो दी होगी तुमने, हमने ना सुनी होगी, रोते रोते तुमने आवाज़ तो दी होगी, ऐसे कुछ करके है। वो बड़ी हिट होती है यार वो चीज़, है ना, कि कोई हमको, चलो यार क्या बातें कर रहे हैं हम लोग, कहाँ कहाँ चले गए यार, है ना। माँ बाप की बात आती है तो यार थोड़े से इमोशनल हो जाते हैं, है ना। I don't know, मैं मैं मेरा बहुत ज़्यादा लगाव है अपनी मम्मी पापा से। मैं चाहूँ तो ऑफिस बाहर बहुत दूर ले सकता हूँ, मैं चाहूँ तो मतलब बहुत अच्छी जगह पे अलग से एक ऑफिस सेपरेट बना सकता हूँ, लेकिन मैं प्रेफर करता हूँ मम्मी पापा के साथ रहना ही, नीचे घर ऊपर अपना ऑफिस, है ना। खैर चलिए जी, तो ये वाला क्वेश्चन बन गया भाई, है ना। आ जाओ आगे चलते हैं। तो अगला question, some people believe that discipline means blind submission to authority. Some people believe that, अब भाई बिलीव है तो first form plus S E I S वाला टेंस है, मतलब is am are plus third form में चेंज होगा, बोलो हाँ। Is am are third form, it is belief नहीं होगा, ये नहीं होगा, ये हो सकता है और ये नहीं होगा, थर्ड आंसर है, बोलो हाँ। देखो जी यही था, it is believe by some people that discipline means blind submission to authority. तो बच्चे आप वर्ब पकड़िए और आगे चलिए। The enemy will have seized the fort before nightfall, will have seized है, तो will have seized मतलब चेंज होगा will have been third form में। ध्यान से देखो ये फ्यूचर परफेक्ट टेंस है, विल हैव थर्ड फॉर्म, तो ये चेंज होगा will have been third form में। तो यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है, सिर्फ यहाँ है और यहाँ भी नहीं है, तो मतलब थर्ड आंसर है। चलें जी, have they announced the world cup cricket team, have है ना, तो हैव या तो हैज या तो हैव या तो हैव या तो हैज, सही है भाई। और हैव प्लस थर्ड फॉर्म है तो चेंज होगा has have been plus third form में। तो आगे वर्ल्ड कप क्रिकेट है ना, वर्ल्ड कप क्रिकेट टीम है, तो ये सिंगुलर है, सिंगुलर है तो हैव तो नहीं आ सकता, हैज ही आएगा, इतनी बात तो आपको पता ही है। अब हैज के साथ बीन भी चाहिए, यहाँ बीइंग है, इधर बीन है, तो मतलब फर्स्ट आंसर है। क्या किया बंधु, heavy taxes have been imposed, have been imposed already passive है, ये चेंज होगा has have plus third form में, सिर्फ और सिर्फ सेकंड में और कहीं पे भी नहीं है, सेकंड आंसर है। It is time to serve dinner, it is time for the dinner to be served, याद आ रहा है, पढ़ाया हुआ, it is time for the dinner to for dinner to be served. Passive बनाना है, कैसे बनाना है, टू बी का to to plus first form का to be plus third form, याद आ रहा है ना, थर्ड आंसर है। चलिए, it was decided by the members that the report would be placed before the chairman for his comments. ये डिसाइड हुआ मेंबर्स के द्वारा कि रिपोर्ट को रखा जाएगा चेयरमैन के सामने उसके कमेंट्स के लिए। अब भाई इट वॉज डिसाइडेड है तो वॉज वर थर्ड फॉर्म है, तो इसका एक्टिव बनेगा सेकंड फॉर्म, क्योंकि ये ऑलरेडी पैसिव में है। सेकंड फॉर्म यहाँ पे है और और ये क्वेश्चन में कैसे चला गया और यहाँ पे है। अब it was decided by the members था, तो मेंबर्स डिसाइड करेंगे, मेंबर्स सब्जेक्ट बनेगा, मेंबर सब्जेक्ट बनेगा, तो मेंबर्स यहाँ पे है, यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है, तो फर्स्ट आंसर है। देख लो दोबारा देखो क्या किया आगे, मैंने तो पूरा पढ़ा ही नहीं भाई, आंसर निकाल दिया। वॉज डिसाइडेड वर्ब की सेकंड फॉर्म में चेंज होगा एक्टिव, ठीक है, ये पैसिव है, सेकंड फॉर्म में जाएगा इसका एक्टिव। सेकंड फॉर्म यहाँ पे था, या नहीं दिखाई दिया मुझे, ये तो इंटेरोगेशन में चला गया और ये रहा। अब मेंबर्स फिर इधर भी तो आएगा, तो मेंबर्स आ तो गया यहाँ पे, लो फर्स्ट आंसर है, चेयरमैन उधर कैसे चला गया भाई। By whom were you taught mathematics, तो बाय होम आपको पता है हु में चेंज होगा, ऑब्जेक्ट है तो सब्जेक्ट बनेगा, तो हु वाला तो नहीं होगा। और वर टॉट है तो मतलब वॉज वर थर्ड फॉर्म है तो सेकंड फॉर्म में चेंज होगा। सेकंड फॉर्म कहाँ पे है, यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है, फर्स्ट में है, फर्स्ट आंसर है। चलिए, Dinesh was looked after by his grandmother when his parents were went abroad. Dinesh was looked after, was looked after, was looked, फिर से वही was were third form change होगा बच्चे सेकंड फॉर्म में। सेकंड फॉर्म का मतलब ओनली लुक्ड, ओनली लुक्ड मतलब यहाँ नहीं है, यहाँ है, यहाँ है, यहाँ नहीं है। अच्छा, Dinesh was looked after by his grandmother, तो ग्रैंड मदर इधर आएगा ना, शुरू में आएगा, तो इसमें और इसमें देख लो ग्रैंड मदर शुरू में कहाँ है, यहाँ पे है, मतलब सेकंड आंसर है।
तो Dinesh grandmother looked after him when his parents went abroad. समझ में आया क्या? दिनेश वहाँ के वहाँ कैसे रह सकता है? जब आप पैसिव से एक्टिव बनाओगे तो ये वाली चीज़ यहाँ नहीं लाओगे और ये वाली चीज़ वहाँ नहीं लाओगे, तो क्या ग्रैंड मदर यहाँ नहीं आएगा क्या भाई? Rub the glass table with soft cloth to make it shine. Rub मतलब वर्ब की first form. Rub the glass table, साफ करो एक सॉफ्ट क्लॉथ के साथ ताकि चमके वो। तो भाई शुड बी रब्ड होना चाहिए, है ना, हैव टू तो हो ही नहीं सकता, मस्ट भी नहीं, should be rubbed, should be rubbed यहाँ पे है। तो भाई किसको रब करना है, ग्लास टेबल को रब करना है या सॉफ्ट क्लॉथ को रब करना है? ऑफकोर्स ग्लास टेबल को रब करना है सॉफ्ट क्लॉथ के साथ ताकि चमके, थर्ड आंसर है। Two children were shot dead, were shot dead, फिर से वही है देखो वॉज वर थर्ड, ये सबसे ज्यादा यूज होने वाला पैसिव वॉइस है, ध्यान रखना। Was were third form change होगा फिर से सेकंड फॉर्म में, ऑलरेडी पैसिव है एक्टिव में जाएगा। सेकंड फॉर्म कहाँ है? यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है, सिर्फ यहाँ है second form. Shot shot shot, shoot shot shot, ये होती है ना, shoot shot shot, shoot first form, second form shot, third form भी शॉट, शॉर्टेड नहीं है। दोबारा देखो, was were third form change होगा सेकंड फॉर्म में, इसका एक्टिव यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है, वॉज शूटिंग यहाँ पे है, यहाँ पे ओनली शॉट है, सेकंड फॉर्म है, तो ये आंसर है। Popular monuments will be kept है, will be plus third form change होगा, विल प्लस फर्स्ट फॉर्म में, विल प्लस फर्स्ट फॉर्म में सिर्फ यहाँ पे है, थर्ड आंसर है। By how many people were you helped, by how many people were you helped, देखो वर प्लस थर्ड फॉर्म तो फिर से चेंज होगा सेकंड फॉर्म में, सेकंड फॉर्म यहाँ पे है, यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है और यहाँ नहीं है, तो मतलब फर्स्ट आंसर है। आप देख रहे हो सेकंड्स में आंसर आ रहा है, सेकंड्स में। इतना जल्दी आप एग्जाम में भी बना सकते हैं। Nobody told me Vanita was unwell, Vanita was unwell, was unwell है तो इसका तो ये तो लिंकिंग वर्ब है, इसका तो पैसिव बन ही नहीं सकता। शी इज ब्यूटीफुल का बन सकता है क्या? शी वॉज अ टीचर इसका बन सकता है क्या? तो वनीता वॉज अनवेल का कैसे बन सकता है? तो इसका तो पैसिव ही नहीं बनेगा, ये तो ऐसे का ऐसा रहेगा, मतलब ये वाला ऑप्शन गया, या तो ये या तो ये या तो ये, मतलब इसी का बनेगा। सेकंड फॉर्म में चेंज होगा, वॉज वर थर्ड फॉर्म में ढूंढ के निकालो भाई, यहाँ नहीं है, यहाँ पे है, यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है, मतलब फर्स्ट आंसर है। I wasn't told by anybody that Vanita was unwell. The team manager is examining the documents of all the players. Is examining, तो is plus I N G change होगा, is M R being plus third form में, यहाँ नहीं है, यहाँ पे है, इधर नहीं है, is examine है यहाँ तो, और यहाँ पे भी नहीं है, तो मतलब सेकंड आंसर है जी। Teenagers do not like being told what to do. Teenagers do not like being told what to do. तो being told what to do was not being liked. Was not being कैसे हो सकता है? Do not है ना, do not simple present tense change होता है is एम आर और तीसरी फॉर्म में। इज एम आर तीसरी फॉर्म कहाँ पे है भाई बताओ मुझे? यहाँ तो नहीं है, इधर भी नहीं है, ये रही इज एम आर और तीसरी फॉर्म। इज एम आर के साथ तीसरी फॉर्म नहीं है, आई एन जी आ गया, मतलब आंसर है third.
Being told what to do is not like. आप देखो ना मैं क्या क्या चीज़ें पकड़ रहा हूँ, बस उन्हीं उन्हीं चीज़ों को पकड़ो, आंसर निकालो। People are reading the articles on using plastic waste innovatively with interest. Are reading है तो चेंज होगा is am are being third form में, is am are being third form में, is am are being third form यहाँ नहीं है, इज एम आर बीइंग और थर्ड फॉर्म यहाँ है, यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है, सेकेंड आंसर है। Please give me some more time to complete the assignment. Please है भाई, प्लीज में रिक्वेस्ट आना चाहिए यहाँ पे, लेकिन I am requesting नहीं होता है ना। आ, क्या होता है be plus third form, requested होता तो कुछ सोचते, क्योंकि ये बी तो थर्ड फॉर्म पैसिव में थर्ड फॉर्म भी तो चाहिए ना, तो ये तो गया। तो आपको पता है मे यूज़ करते हैं रिक्वेस्ट के लिए, विल नहीं यूज़ करते, मे यहाँ पे है और यहाँ पे। अब फर्स्ट और फोर्थ में से बताओ, फर्स्ट और फोर्थ में से तो प्लीज़ गिव मी है ना, तो मी क्या बनेगा, आई बनेगा ना, तो यू कहाँ से आ गया, लास्ट आंसर है। I may please be given some more time to complete the assignment. समझ में आया क्या किया है यहाँ पे? पहली बात प्लीज़ है तो रिक्वेस्ट वाला चाहिए था, लेकिन रिक्वेस्टेड नहीं है, रिक्वेस्टेड होता है तो सोचते, तो गलत, क्योंकि थर्ड फॉर्म पैसिव में कंपलसरी है। विल अभी हमने बात की थी आता ही नहीं है रिक्वेस्ट के लिए, तो मे आता है, या तो ये है या तो ये है। अब आपको पता है आई बनेगा ना, ये मी, मी आई बनेगा ना, तो यू कैसे बन गया, तो फर्स्ट आंसर है। क्या सभी स्टूडेंट्स को समझ में आया अच्छे से? फटाफट जल्दी से अगला क्वेश्चन बनाने की कोशिश करेंगे। तो चलिए अगला क्वेश्चन बनाते हैं। How many languages are spoken in India. तो आपने देखा how many languages are spoken है, आर स्पोकन मतलब इज एम आर के साथ third form, is M R के साथ थर्ड फॉर्म का मतलब ऑलरेडी पैसिव, पैसिव मतलब ये चेंज होगा सिंपल प्रेजेंट टेंस में। सिंपल प्रेजेंट यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है, यहाँ पे सिंपल प्रेजेंट का इंटेरोगेटिव है, मतलब आपका थर्ड आंसर है। समझ में आया वही सबको? चलें चलो जी अगला क्वेश्चन है, the authorities are planning to lift the restrictions on the movement of people in the valley from the coming week. आप पॉज कर लिया करो जैसे जैसे मैं पढ़ रहा हूँ, ठीक है, और हाथों हाथ बना लिया करो। तो आपने देखा अथॉरिटीज़ आर प्लानिंग है, आर प्लानिंग का मतलब is am are being plus third form में चेंज होगा। ज़रा ढूंढ के निकालो is am are being plus third form कहाँ कहाँ पे है। फर्स्ट में है क्या? नहीं। सेकंड में भी नहीं है। Is am are being plus third form सिर्फ यहाँ पे है, ये होगा, यहाँ पे भी नहीं है, थर्ड आंसर है। चलें भैया आगे चलिए। When we arrived at his house we were welcomed by his parents. तो आपने देखा कि वी अराइव्ड तो सब में ही सेम है, तो चेंज किया ही नहीं, तो आपको आगे देखना है वर वेलकम्ड बोला हुआ है, तो मतलब ये चेंज होगा सेकंड फॉर्म में। सेकंड फॉर्म कहाँ पे है? यहाँ, ओके हर जगह ही है ऑलमोस्ट, एक मिनट रुको भी। सेकंड फॉर्म यहाँ पे है, यहाँ पे है, यहाँ पे है, यहाँ नहीं है। तो we were welcomed by his parents है, तो शुरू में फिर हिज पेरेंट्स भी आना चाहिए ना, क्योंकि वी उधर चला जाएगा, हिज पेरेंट्स इधर आ जाएगा, तो शुरुआत में हिज पेरेंट्स सिर्फ यहाँ पे है, तो मतलब आपका सेकेंड आंसर है, ठीक है। चले, a brick falling the roof top broke the front glass of my car.
तो brick falling the roof top broke, broke मतलब सेकंड फॉर्म, सेकंड फॉर्म मतलब was were third form, was were third form यहाँ पे है, मतलब ये आपका आंसर है, होना चाहिए वही। चले वही आंसर है बिल्कुल। अगला क्वेश्चन आपके आगे, your behaviour annoys me greatly, annoys मतलब सिंपल प्रेजेंट टेंस और ये चेंज होगा is M R third form में, is M R third form यहाँ पे है, is M R third form यहाँ पे है, मतलब सेकंड गया और आपका फोर्थ गया। अब बाय आएगा या एट आएगा, तो आपको ध्यान आ रहा है, ये मैंने पढ़ाया हुआ है आपको कि एनोए के साथ ये एंग्री की तरह होता है, इसके साथ विद भी आता है और इसके साथ एट भी आता है। विद कब आता है? जब किसी पर्सन से गुस्सा होते हैं या पर्सन से किसी चिड़चिड़ाहट हो, और एट कब आता है? जब किसी चीज़ पे हो, कोई नॉन लिविंग थिंग पे हो। तो बिहेवियर है, कोई पर्सन नहीं है, पर्सन नहीं है तो हम लोग एट यूज़ करेंगे, बाय नहीं, तो हमारा क्या आंसर है? थर्ड आंसर होगा। बोलो हाँ थर्ड आंसर है। चलें भाई अगला देखें, अगला देखते हैं। अगला question, did you receive my letter. Did you receive मतलब सिंपल पास्ट का इंटेरोगेटिव, ये चेंज होगा वॉज वर थर्ड फॉर्म में, सिर्फ थर्ड के अंदर है वॉज वर थर्ड फॉर्म, तो मतलब यही आंसर है। चलें भाई आगे, चलिए जी अगला question, has the car been clean by the driver. Has the car been clean है ना, तो has been third form change होगा हैज़ हैव थर्ड फॉर्म में, तो हैज़ हैव थर्ड फॉर्म एक तो यहाँ पे है और यहाँ पे है, लेकिन हाउ तो चाहिए ही नहीं हमको, तो कहने का मतलब थर्ड आंसर होगा। चले भैया आगे, चलिए थर्ड आंसर है। अगला question, doctors are constantly monitoring the condition of the patient, तो आर मॉनिटरिंग, तो ये चेंज होगा is am are being plus third form में, ऐसा कहीं जाएगा, यहाँ नहीं है और आपका यहाँ नहीं है, is am are being third form यहाँ है, यहाँ पे है, लेकिन डॉक्टर्स पीछे जाएगा और कंडीशन ऑफ द पेशेंट आगे आएगा, तो कंडीशन ऑफ द पेशेंट यहाँ पे है, मतलब सेकंड आंसर है। तो आई होप समझ में आ गया होगा। चलिए अगला, who can help in mathematics, तो कैन हेल्प लिखा हुआ है, चेंज होगा can be plus third form में, तो एक तो बाय होम चाहिए और can be plus third form सिर्फ यहाँ पे है, मतलब आपका सेकेंड आंसर है। चलें भाई, चलें, चलो जी। By whom was this window pane broken, by whom change होता है हु के अंदर, और वॉज ब्रोकन है तो मतलब सेकंड फॉर्म में जाएगा। सेकंड फॉर्म कहाँ पे है भाई? ब्रोक है और कहीं पे भी नहीं है, मतलब सेकंड वाला आंसर है। चले आगे, चलो जी। India and Bhutan signed 10 MOUs in the field of space research, aviation and power and education. Signed मतलब सेकंड फॉर्म फिर से चेंज होगा, वॉज वर थर्ड फॉर्म में, यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है, सिर्फ यहाँ है और यहाँ नहीं है, मतलब थर्ड आंसर है। अगला क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन में भाई क्या है, more roles for women will be opened. Will be opened है तो चेंज होगा विल प्लस फर्स्ट फॉर्म में, मतलब विल ओपन होना चाहिए। तो विल ओपन यहाँ पे है, विल ओपन यहाँ पे है, विल ओपन यहाँ पे भी है, इसमें नहीं है काटा। और मोर रोल्स फॉर वुमेन पीछे जाएगा, है ना। और इंडियन आर्मी आगे आएगा। इंडियन आर्मी आगे कहाँ पे है? यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे है और यहाँ पे नहीं है, मतलब थर्ड आंसर है। चले भाई, चलो जी। Pruning of trees in my colony has been started by the horticulture department. Pruning का मतलब कटाई होता है, जैसे पेड़ों की छटाई होगी, कटाई नहीं छटाई, सॉरी, ट्रिम करते हैं ना, जैसे काटना तो पूरी तरीके से आपको पता ही है, ट्रिम करते हैं, जैसे बहुत ज़्यादा घना हो जाता है तो फिर कुछ ट्रिम करके निकाल देते हैं कुछ पत्ते वगैरह, है ना, तो प्रूनिंग करना। और हॉर्टिकल्चर एक बेसिकली आर्ट होती है गार्डनिंग की, है ना, गार्डन के रिगार्डिंग जो आपकी समझ होती है, एक साइंस कह लीजिए, आर्ट, कला, कुछ मर्जी कह लीजिए, हॉर्टिकल्चर, ठीक है। तो pruning of trees in my colony has been started by the horticulture department. अच्छा भाई, pruning of trees in my has been started, has been started मतलब हैज़ हैव थर्ड फॉर्म में जाएगा, तो भाई यहाँ पे है और यहाँ है, यहाँ नहीं है और यहाँ नहीं है। अच्छा ओके, तो भाई अब क्या होगा, आगे क्या आना चाहिए? हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट अब फ्रंट में आएगा ना फिर, तो हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट फ्रंट में यहाँ पे है, मतलब थर्ड आंसर है। चलो भैया अगला क्वेश्चन जल्दी से बनाओ, क्या है? Being a space scientist you are advised है ना, तो सजेशन के लिए शुड यूज करते हैं, शुड नॉट टेक होना चाहिए, third answer. Mobile toilets were placed है, तो फिर से सेकंड फॉर्म में जाना चाहिए, वर प्लेस्ड यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है, सिर्फ यहाँ पे है सेकंड फॉर्म, और यहाँ पे भी है, लेकिन मोबाइल टॉयलेट्स पीछे जाना चाहिए, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन आगे आना चाहिए, और वो थर्ड में है, फोर्थ में नहीं है, मतलब थर्ड आंसर है। I am sure he will give me some advice about admission in the University of Delhi. तो I am sure he will give me, तो आई विल बी गिवन होना चाहिए ना, मी आई बन जाएगा, will give, will be, I will be given, I will be given कहाँ है, यहाँ है और कहीं नहीं है, सेकेंड आंसर है। I regret the way I treated you, the way I treated you second form में चेंज होगा, वॉज वर थर्ड फॉर्म में, सिर्फ यहीं पे है और कहीं नहीं है, सेकेंड आंसर है। Did the boys take permission to go out today, did the boys take permission, was were third form में चेंज होगा, डिड है, वॉज वर थर्ड फॉर्म, यहाँ पे है, सेकेंड आंसर है। My friends persuaded me that I should forgive him, persuaded second form है भाई, तो I was persuaded होगा, I was persuaded यहाँ पे है और कहीं है नहीं है, तो मतलब फर्स्ट आंसर है। My grandmother believes that drinking, believes that, believes change होगा, it is believed में, it is believed में, it is believed यहाँ है, यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है, सिर्फ फर्स्ट आंसर है। आप देख रहे हैं सेकंड भी नहीं लग रहा है, तो मतलब कितना आसान होता है आंसर निकालना। हमको लगता है पता नहीं क्या ही है वॉइस, कुछ भी नहीं है, और डायरेक्ट इनडायरेक्ट में थोड़ा सा एफर्ट फिर भी लग जाए, वॉइस में तो बिल्कुल भी नहीं लगता। They are selling very good, आप देखो ना, आपके आगे कर रहा हूँ मैं, एक भी गलत नहीं हो रहा है, क्यों?
क्योंकि आप उस चीज़ को फोकस कर रहे हो, उस चीज़ के ऊपर जिस पे करना है, इररेलेवेंट चीज़ों को नहीं देख रहे हैं। बच्चा जनरली जो नया होता है वो यही देखता है, अरे भाई इतना बड़ा क्वेश्चन, ये तो चलो छोटा है, तो कोई बड़ा आ जाए, इतना बड़ा क्वेश्चन मैं कैसे बनाऊंगा, है ना, ऐसे करने लग जाते हैं। चलो, they are selling, are selling है, कॉन्सेप्ट याद होने चाहिए बस, जितना याद रहेंगे आपको जो मैंने पढ़ाई हुई चीज़ें उतना जल्दी आप बना पाएंगे, अदरवाइज दिक्कत होगी, है ना। आर सेलिंग, तो is am are being third form में जाएगा, सिर्फ यहीं पे है तो मतलब सेकंड आंसर है। चलो, were all formalities completed, were plus third form है तो सेकंड फॉर्म में चेंज होगा, सेकंड फॉर्म मतलब सिंपल पास मतलब डिड वाला आएगा। चलो भाई, to be a good speaker you need to memorise these speeches, you need to plus first form है, ये वैसे वाला टाइप का आ गया, you have to go there, है ना, या you have to complete all the sessions, all the sessions have to be completed, to be completed. इस केस में जब नीड के बाद टू प्लस फर्स्ट फॉर्म आ गया ना भाई, तो need to do, have to do बोलते हैं, तो उस केस में सिर्फ इसका बनता है, टू प्लस फर्स्ट फॉर्म का बनता है टू बी प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, अगर आपको ध्यान हो तो। नीड वैसे का वैसा ही रहेगा, और मेरे ख्याल से कहीं पे चेंज किया भी नहीं है किसी ने, इसमें तो नीड ही भगा दिया भाई, नीड है ही नहीं, इसमें नीड है, इसमें है, नीड तो नीड रहेगा, और टू प्लस फर्स्ट फॉर्म को बनेगा to be plus third form, to be plus third form यहाँ पे मतलब सेकंड आंसर है। To be a good speaker these speeches need to be memorised by you, यहाँ तो बी प्लस थर्ड फॉर्म है ही नहीं भाई, और यहाँ पे है तो सही लेकिन गलत स्ट्रक्चर है। और विल बी कहाँ से आ गया भाई, need to plus first form है। जैसे मैंने कहा I have to complete this chapter, this chapter has to be completed by me, ऐसे you need to memorise these speeches, these speeches need to be, needed नहीं, need to be memorised by you, need need ही रहेगा यहाँ पे। क्लियर है भाई, पक्का हंड्रेड परसेंट। चलिए जी, क्योंकि हमें यहाँ पे इसका बनाना होता है, इन्फिनेटिव का पैसिव बनता है यहाँ पे। I hope you are hundred percent fit by now, I hope, I hope, तो आई होप में इट इज होप्ड रहेगा, फर्स्ट फॉर्म है ना ये, तो first form is am are third form में चेंज होता है, थर्ड आंसर है भाई, यही है। चलो, how were they managing, were they managing, were plus I N G है तो वर बीइंग थर्ड फॉर्म में जाएगा, was were being third form में, तो was were being third form यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है, was were being third form यहाँ है, was were being third form यहाँ पे है, तो या तो तीसरा या तो चौथा। लेकिन how was the principal being managed by managed for one year without a school, या how was the school being managed for one year without a principal? School के बिना, प्रिंसिपल के बिना स्कूल मैनेज होगा या स्कूल के बिना प्रिंसिपल मैनेज होगा? कॉमन सेंस से है तो क्या आना चाहिए कि स्कूल कैसे मैनेज हो रहा है एक साल तक बिना प्रिंसिपल के, क्योंकि वो हेड होता है, वो मैनेज करता है। तो आपको ये पता है ना कि स्कूल जो है इधर चाहिए आपको, स्कूल ये वाला आंसर है, फोर्थ है, How was the school being managed for one year without a principal? ना कि प्रिंसिपल कैसे मैनेज हो रहा है एक साल तक बिना स्कूल के, स्कूल के बिना प्रिंसिपल, कैसी बातें करते हो यार। चलो, one should leave, should leave है शुड प्लस फर्स्ट फॉर्म, तो should be plus third form second answer है। An interesting discussion is being held, is being held तो चेंज होगा is M R plus I N G में, is M R I N G यहाँ पे है, यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है, मतलब फर्स्ट आंसर है। चलो जी, my art teacher asked me whether I had attended her classes, asked second form change होगा वॉज वर थर्ड फॉर्म में, वॉज वर थर्ड फॉर्म में सिर्फ यहाँ है, फोर्थ आंसर है। चलो भाई, we expect an important announcement, expect, expect first form में चेंज होगा is M R third form में, is M R third form में यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है, यहाँ पे है, यहाँ नहीं है, मतलब तीसरा आंसर है भाई। चले, Hillary Clinton and her daughter Chelsea, जो भी है भाई, are working on the on the book of gutsy women. हाँ भाई, वर्ब कहाँ है, ये रही वर्ब, आर वर्किंग चेंज होगा is am are being third form में, यहाँ पे है ओके, यहाँ नहीं है काटा, यहाँ नहीं है काटा, यहाँ वॉज वर है, फर्स्ट आंसर है भाई। The monsoon spur the trees to sprout new leaves, spur का मतलब बूस्ट करना होता है कि मानसून की वजह से ट्रीज में बेसिकली मतलब ट्रीज को बूस्ट मिल गया एक तरीके से कि नई लीव्स स्प्राउट होने लगी है ना, दोबारा से फ्रेश लीव्स आने लगी, उगने लगी या सुनो खिलने लगी। तो स्पर यहाँ पे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है क्योंकि ये प्लूरल है ना, तो ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लूरल है, प्रेजेंट टेंस है, चेंज होगा is am are third form में I guess, है ना। हाँ, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, ये रहा, इसमें नहीं है, थर्ड आंसर है। Bill Gates has given away, has given लिखा हुआ है तो पढ़ लिया भाई, has have plus been plus third form में जाएगा, तो इसमें नहीं है, इसमें बीन नहीं है, इसमें है और और इसमें भी है, तो फिर बिल गेट्स आगे कैसे आ सकता है, बिल गेट्स पीछे जाएगा, पीछे वाली चीज़ आगे आएगी, तो ये twenty percent of his wealth आगे आएगा ना, बिल गेट्स पीछे जाना चाहिए था, तो मतलब फोर्थ आंसर है। समझ में आया क्या किया हमने यहाँ पे? अरे बिल गेट्स वहाँ का वहाँ कैसे रहेगा, पैसिव बना रहे हो तो सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट आगे पीछे नहीं करोगे क्या? How much monthly rent did you pay, did you pay है तो मतलब वॉज वर थर्ड फॉर्म में, डिड प्लस फर्स्ट फॉर्म है तो was were plus third form में, सिर्फ यहाँ पे है और कहीं नहीं है, तो मतलब फर्स्ट आंसर है। Have you paid your outstanding bills, तो have plus third form change होगा has have been plus third form में, तो भाई एक तो हैज हैव यहाँ पे दिखाई दे रहा है, यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है, यहाँ तो बीइंग है, बीन यहाँ पे है, फर्स्ट आंसर है। He threw the ball towards his little brother, threw है ना, वर्ब की सेकंड फॉर्म है, चेंज होगा वॉज वर थर्ड फॉर्म में, वॉज वर थर्ड फॉर्म यहाँ पे है, फर्स्ट आंसर है। Please lock the door, please lock the door, request की बात हो रही है तो you are requested to lock the door होगा ये। The door should kindly being locked कोई स्ट्रक्चर नहीं है, यू आर बीइंग ऑर्डर्ड कोई स्ट्रक्चर नहीं है, प्लीज और लेट दोनों साथ कैसे आगे, सेकंड आंसर है।
They are going to open the shops at eleven o'clock. Are going है तो is am are being third form में जाएगा। Is am are be, is am are being क्या हो गया भाई? They are going to open the shops at, the shop must be open नहीं, the shops were open at eleven, the shops are going to, okay they are going to open. इन्होंने क्या किया कि टू प्लस ओपन का पैसिव बनाया, टू बी प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म, क्योंकि अगर इनका पैसिव बनाते ये आर गोइंग का तो is am are being plus third form होना चाहिए था, जो कि कहीं पे भी नहीं है। तो आपने देखा, आपने फिर चेक किया क्या किया उन्होंने, इन्होंने इसका बनाया हुआ है, तो ये एज it is लिखा रहने दिया और इसका बना दिया पैसिव। जैसे मैंने कहा ना कि I am to eat food, है ना, the food is to be eaten by me, यही होता है ना। तो ऐसे ही उसने इज एम आर को ऐसे का ऐसा लिखा रहने दिया, इसका बना दिया, तो ऐसे का ऐसा सिर्फ यहीं पे लिखा हुआ है, इसका to be plus third form बनेगा, मतलब थर्ड ही बनेगा और कोई बन नहीं सकता। देखो जी, you have made a mistake in writing your answer. You have made a mistake, you have made, have made है ना, तो has have been plus third form में जाएगा, तो यहीं पे है फर्स्ट आंसर है। By whom was this window broken, by whom was this window broken, by whom, by whom was this, तो was plus third form जाएगा सेकंड फॉर्म में, ब्रोक होना चाहिए। लो भाई आंसर पहला। The child tore the page of the book. Tore मतलब tear, tore torn, tear tore torn मतलब सेकंड फॉर्म, फाड़ने की बात हो रही है, किताब का पन्ना फाड़ दिया, तो चेंज होगा वॉज वर थर्ड फॉर्म में, तो वॉज वर थर्ड फॉर्म यहाँ पे है, मतलब आंसर आपके सामने पहला। समझ में आया बंधु? जल्दी से बनाएंगे अगला क्वेश्चन आपके सामने। गिव द कमांड, तो गिव द कमांड में आपको पता है ये वर्ब की पहली फॉर्म है, ये चेंज होगा आपका। ऑर्डर वाला दे रहा है, ऑर्डर मतलब लेट वाला जाएगा, तो लेट वाला सिर्फ यहाँ पे और कहीं नहीं है, तो बाकी सब पे काटा मारेंगे। Let the command be given. ये वैसा वाला ही जो आपने सुना होगा, bring a glass of water, let a glass of water be brought, है ना। तो give the command, let the command be given. The class teacher was taking. अच्छा एक काम करें, बचे कुछ जितने भी क्वेश्चन है उसमें थोड़ी सी और स्पीड बढ़ाएं, थोड़ी सी बढ़िया लेवल की, चलो ट्राई करते हैं, ठीक है। मतलब आप I don't know कर पाएंगे, कर पाएंगे, अरे लेवल हो गया, बानवे क्वेश्चन आ गए हैं यार, इक्यानवे क्वेश्चन कर लिए हैं आपने, कैसे नहीं कर पाएंगे। देखो चलो, वॉज टेकिंग मतलब चेंज होगा was being plus third form में, वॉज बीइंग थर्ड फॉर्म कहाँ पे, कहाँ पे, सिर्फ यहीं पे, मतलब फोर्थ आंसर है। चले चलो जी अगला, switch off the television. Switch off मतलब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, ऑर्डर दे रहा है, ऑर्डर मतलब लेट चाहिए होगा, लेट कहाँ कहाँ पे है, लेट यहाँ पे है, यहाँ पे, और बी प्लस थर्ड फॉर्म भी चाहिए, बी प्लस थर्ड फॉर्म यहाँ पे है, मतलब थर्ड आंसर है। Let the television be switched off, let let a glass of water be brought, है ना।
दे कंसिडर्ड, कंसिडर मतलब सेकंड फॉर्म चेंज होगा, वॉज वर थर्ड फॉर्म में, यहीं पे और कहीं नहीं है, फर्स्ट आंसर है। चलें ट्राई कर दें। By whom was this poem written, was plus third form change होगा, सेकंड फॉर्म में सेकंड फॉर्म कहाँ है, यहाँ है, कहीं नहीं है, फर्स्ट आंसर है। Tennis ball hit Dheeraj on the head, hit second form है, हिट वाला पढ़ाया हुआ है, सेकंड फॉर्म चेंज होगा, वॉज वर थर्ड फॉर्म में, वॉज वर थर्ड फॉर्म कहाँ है, सिर्फ सेकंड में और कहीं नहीं है, बाकी सब गलत है, सेकंड आंसर है। बोलो हाँ। आप वीडियो को पोज करो साथ साथ, ऐसी बात नहीं, कभी आपको स्पीड पॉइंट पचहत्तर पे करनी पड़ जाए, है ना, रुक जाऊँ क्या, होले होले हो जाऊँ क्या। चलो, दे नीड 104 रन, 104, 104 या 104 या 104। कुछ लोग कुल बनने के लिए है ना 104 को 104 बोल देते हैं, है ना, और दिखाते हैं कि हमारी लैंग्वेज हो, हमें अंग्रेजी आती है, हम बड़े कूल हैं। मेरे से कोई जानबूझ के बोलता भी है ना कभी ऐसे कूल बनने के लिए, मैं और हिंदी बोलता हूँ उसके आगे। एक बार तो मुझे याद आ रहा है कि हम कहीं गए थे घूमने, फैमिली के साथ गया था, तो वहाँ पे होटल का जो रूम था और उसका जो नंबर था 101 था। तो होटल वाला कहता कि आपके रूम का जो नंबर है वो है 101। तो मैंने कहा 101, कहता नहीं सर 101। मैंने कहा 101, कहते नहीं सर 101। और मैं मन मन में सोच रहा, मैंने कहा क्या बोलूँ इससे मैं, क्या समझाऊँ इससे मैं, ये मतलब क्यों बन रहा है मेरे आगे कूल, है ना। भाषा का मतलब ये नहीं है कूल बनना, भाषा का मतलब है जिस चीज़ में आप कंफर्टेबल हो वैसी भाषा में, मतलब उस चीज़ में आप कन्वे करो अपनी बातों को। ये सब कई बार मैं आपको बता चुका हूँ। तो अक्सर लोग थोड़ा सा ठीक है कोई बात नहीं, अगर किसी को अच्छा भी लगता है कूल बनना तो ठीक है बनो भाई, क्या दिक्कत है, है ना। लेकिन ज़्यादा मत बनो, इतना कूल मत बनो कि सामने वाले को आप बिल्कुल कतई बिल्कुल लल्लू मान लो, है कि भाई ये तो कतई गवार है बिल्कुल, है ना। कूल बनना ठीक है, सबको बनना चाहिए, अपना स्टैंडर्ड सबको बढ़ाना चाहिए, बहुत अच्छी बात है, लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप बस सबसे ऊपर हैं बाकी सबको कुछ है ही नहीं, है ना। ये इनका किसी का लेवल नहीं है, डिग्रेड नहीं करना चाहिए किसी को। खैर मैं बोला तब भी मैंने उसको 101 ना, और जाते जाते ही मैं उसको क्या, मैं कहा 101 की चाबी ये लो, 101 की चाबी, जानबूझ के छेड़ छेड़ के उसे, तो किलस गया था वो, गुस्सा तो उसको आ रहा था, लेकिन खैर हम उसके कस्टमर थे, फीडबैक ख़राब कर देता मैं उसका, है ना, फालतू बोलता तो। ऐसा नहीं है फीडबैक मैं नहीं ख़राब करता, लेकिन स्टिल थोड़ा डरते हैं ना ऐसे कस्टमर से होटल वाले। <clears throat> और अपने पास तो यूट्यूब चैनल भी है, जनता भी बड़ी है, अच्छा खासा ख़राब कर देते। नहीं यार देखो, पावर के साथ साथ रिस्पॉन्सिबिलिटी भी आती है। जितनी ज़्यादा आपके पास पावर है, कोई ऐसा भी नहीं कि मेरा मिलियन में कोई चैनल है, लेकिन हाँ भाई 1 लाख सब्सक्राइबर हैं, आप लोग हैं साथ, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि मैं चौड़ा ही हो जाऊँ भाई, कहीं पे भी कैमरा निकाल के खड़ा हो जाऊँ, देखो दोस्तों यहाँ पे ये हो रहा है वो हो रहा है, मेरे साथ अन्याय हो रहा है, ऐसा थोड़ी होगा ऑफकोर्स। क्योंकि जितनी ज़्यादा पावर आती है उतनी ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी भी आती है, आपको और ज़्यादा मैच्योर और और ज़्यादा आपको समझदारी से काम लेना होता है। यस और नो। चलिए आगे बढ़ते हैं। They need एक सौ चार more runs to win the match. तो नीड है मतलब पहली फॉर्म है, चेंज होगा is M R third form में। Is M R third form यहाँ पे है और कहीं है, हाँ यहाँ पे भी है भाई, यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है, तो ये वाला होगा, ये वाला होगा, तो दे पीछे भी तो जाएगा, एक सौ चार आगे भी तो आएगा, आएगा तो ये वाला होगा, फर्स्ट आंसर है। Avoid taking the flyover, avoid पहली फॉर्म है, चेंज होगा, सजेशन दे, suggestion should be plus third form, सिर्फ यहीं पे है, the flyover should be avoided, है ना। चलिए, has your message been dispatched, has been dispatched already passive है, चेंज होगा एक्टिव में, तो ये जाएगा has have plus third form में, तो हैज हैव थर्ड फॉर्म यहाँ पे है, हैज हैव थर्ड फॉर्म यहाँ पे है, और कहीं नहीं है। तो योर चाहिए, योर, यू थोड़ी चाहिए भाई, फर्स्ट आंसर है। हम्म, ये क्या हो गया, have you dispatched your message, गलत कर दिया क्या मैंने, फ्लो फ्लो में ज़्यादा ही देखो ओवर कॉन्फिडेंट हो गए हैं। चलो चेक करते हैं एक बार, एक नंबर कट गया यार। चलो मतलब ये बात समझ में आ रही है, एग्जाम में इतना भी कॉन्फिडेंट नहीं होना, निन्यानवे क्वेश्चन बना लिया, अरे भाई को तो कोई रोक नहीं सकता, अनस्टॉपेबल है बिल्कुल है, ऐसा भी नहीं। चलो इससे ये चीज़ समझ में आती है। Has your message been dispatched, has your message been dispatched. अब यहाँ पे होना क्या चाहिए, हैज़ बीन थर्ड फॉर्म है, तो ये चेंज होगा अपना has have plus third form में, है ना। तो हैज़ हैव थर्ड फॉर्म यहाँ पे भी है, यहाँ नहीं है, इनको तो भगाओ। अब आपको पता है योर मैसेज पीछे भी तो जाएगा, तो मैंने शुरू में ही चूज़ कर लिया योर मैसेज, वो गलत हो गया ना, तो योर मैसेज को पीछे लिखना था, और किसी के द्वारा किया होगा वो लिखा नहीं है, उसको एक्टिव में लिख दिया, have you dispatched your message. तो इसको पैसिव क्या बनेगा, has your message been dispatched by you लिखना था, बाय यू नहीं लिखा उसने पैसिव में, वो उसकी मर्जी है ऊपर, लेकिन समझ में आ गया। तो ज़्यादा फ्लो भी सही नहीं है, आराम से बनाते हैं। यू हैव नॉट येट, इतनी भी आराम से नहीं ना, चलो कोई बात नहीं। You have not yet responded to several of my complaints, तो हैव प्लस थर्ड फॉर्म भाई चेंज होगा has have been plus third form में। Has have been third form कहाँ पे भाई, has have been plus third form यहाँ पे है, और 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 has have been third form यहाँ पे है, ये नहीं है, ये नहीं है। भाई क्या करेंगे, ये हो गया, ये हो गया, और यू पीछे जाएगा और सेवरल ऑफ माई कंप्लेंट्स आगे आएगा। तो सेवरल ऑफ माई कंप्लेंट्स यहाँ पे भी है, सेवरल ऑफ माई कंप्लेंट्स यहाँ पे भी है। तो several of my complaints you have not, you कहाँ से आ गया, यू तो पीछे जाएगा ना भाई, साथ में थोड़ी आ सकता है यू, तो नीचे वाला आंसर है fourth. Several of my complaints have not been responded to yet by you होना चाहिए था, वो उसने लिखा नहीं है। I am sometimes puzzled by her actions, I am sometimes puzzled, तो एम पजल्ड चेंज होगा सिंपल प्रेजेंट टेंस में। सिंपल प्रेजेंट टेंस यहाँ पे है, यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है, यहाँ नहीं है, ओनली सेकंड में है, second answer. The manager keeps the work pending, keeps first form के साथ एस या ई एस है भाई, और ये चेंज होगा is M R third form में, तो सिर्फ यहाँ पे है और कहीं नहीं है, फर्स्ट आंसर है। The chief was being arrested by the police, was being arrested, चेंज होगा वॉज वर थर्ड फॉर्म में, यहाँ पे है, बस फर्स्ट आंसर है। Martin drew a picture, drew मतलब वर्ब की सेकंड फॉर्म है, चेंज होगा वॉज वर थर्ड फॉर्म में, वॉज वर थर्ड फॉर्म यहाँ है, यहाँ नहीं, यहाँ नहीं, यहाँ नहीं, मतलब सेकंड आंसर है। ये आज का लास्ट क्वेश्चन है। Did the problems you had to face discourage you, did the problems you had to face, तो डिड है ना, तो चेंज होगा वॉज वर थर्ड फॉर्म में, तो वॉज वर थर्ड फॉर्म यहाँ पे है, यहाँ है तो फोर्थ आंसर है। Were you discouraged by the problems you had to face. I hope आपको समझ में आ गया कि करना कैसे है क्वेश्चंस को। और हमने जल्दी जल्दी में एक चीज़ ये भी सीखी कि इतनी जल्दी भी नहीं करना, वो तो चलो मज़े के लिए कर रहे थे यार, देखो कॉमन सी बात है ना, कौन सा यहाँ पे एग्जाम है, एग्जाम में इतनी जल्दी थोड़ी करते, लेकिन स्टिल जल्दी वहाँ पे करनी है, लेकिन इतना समझ में आ रहा है कि इतनी जल्दी नहीं करनी है भाई, चीज़ों को थोड़ा सा आराम से भी लेके चलना है, इस लेवल तक लेके चलना है कि समझ में भी आ रहा है कि आप क्या आंसर लगा रहे हो और स्पीड भी आपकी बढ़ रही है। तो I hope आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा सेशन कैसा लगा। तो ऐसे और भी चैप्टर्स के जो सेशंस जो बचे हुए हैं, जैसे कि आपका वर्ब का, एडवर्ब का, कंजंक्शन का, डायरेक्ट इनडायरेक्ट का, इनकी भी वीडियोस बहुत जल्दी आने वाली हैं, आती रहेंगी, है ना। तो आप लोग देखिएगा उनको भी, चैप्टर्स ऑलरेडी ये पढ़ के रखिएगा, क्योंकि सॉल्व करने का मज़ा तभी है जब चैप्टर्स आपने अच्छे से रिवाइज़ कर रखा होगा, मल्टीपल रिवीजन आपकी होगी। टेलीग्राम चैनल में आप लोग जुड़े रहिए, कहोगे तो पीडीएफ में शेयर करवा दूंगा, वरना यहीं वीडियो से आप लोग बना लीजिएगा, है ना। तो मिलते हैं फिर अगली क्लास के अंदर। और एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन और है, बाकी जो बच्चा जाना चाहे जा सकता है। अनअकैडमी प्लस के रिगार्डिंग एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है। मार्कर कहाँ रख दिया, हाँ जी, अनअकैडमी प्लस के रिगार्डिंग छोटी सी इन्फॉर्मेशन क्या है जी। आ, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मैं अनअकैडमी प्लस पे भी टीच करता हूँ, ठीक है। फ़िलहाल BANK एग्ज़ाम कैटेगरी में टीच कर रहा हूँ अभी मैं, तो क्योंकि एक टीचर एक ही कैटेगरी में टीच कर सकता है, एक से ज़्यादा मैं टीच नहीं कर सकता। लेकिन कोर्स को मैंने इस हिसाब से स्ट्रक्चर किया हुआ है कि हर टाइप का बच्चा पढ़ सकता है, आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, है ये BANK ओरिएंटेड ही, लेकिन स्ट्रक्चर इस तरीके से किया हुआ है, लेवल के हिसाब से बनाया हुआ है मैंने कोर्सेज को, level one, level two, level three, level four, कि मतलब जो किसी ज़ीरो लेवल पे कोई बच्चा बिल्कुल बेसिक लेवल पे वो भी कर पाए चीज़ों को, जो हाई लेवल तक भी जा पाए, जहाँ जो एक्चुअल में BANK एग्जाम की नीड होती है। और SSC में आप देखेंगे जनरली लेवल वन, लेवल टू तक बच्चे को बढ़िया उनका बेस बन जाता है, लेवल थ्री, लेवल फोर तक जाने की ज़रूरत ही नहीं, क्योंकि इतना high level SSC, NDA, CDS में नहीं आता है, ठीक है। BANK में थोड़ा ज़्यादा हाई लेवल रहता है, इसलिए लेवल वन, टू, थ्री, फोर ऐसे चार लेवल डिवाइड कर रखे हैं, जिसको जिस लेवल पे जो चीज़ पढ़नी है वो पढ़ सकता है। सर कौन कौन से कोर्सेज चलते हैं, देखो मैं आपको अच्छे से समझाता हूँ। अनअकैडमी प्लस पे मेरे कोर्सेज देखो, अभी ऑनगोइंग कोर्स मैं ओपन करता हूँ, ठीक है। अभी मैं अपने आप को हाइड कर दूं क्या, चलो वहाँ से अपने आप हाइड हो ही गया, ठीक है। दो कोर्स चल रहे हैं, एक तो आप ये देखो एडवांस कोर्स चल रहा है और एक ये कंसेप्चुअल कोर्स चल रहा है। कंसेप्चुअल कोर्स में सारे चैप्टर्स हैं जो कि मैंने यूट्यूब पे भी पढ़ाए हुए हैं।
और एडवांस कोर्स प्रैक्टिस सेशंस होते हैं। अब सर क्या डिफरेंस है और यूट्यूब पे पढ़ाए हुए तो यहाँ पे आपका अनअकैडमी प्लस पे ही कैसे डिफरेंट है, देखो मैं समझाता हूँ। यूट्यूब पे मैंने जितने भी चैप्टर्स पढ़ाए हुए हैं, कंप्लीट चैप्टर्स आपने नोट किया होगा, उन चैप्टर्स के जितने भी सेंटेंसेज हैं और यहाँ पे जो मैं चैप्टर्स पढ़ाऊँगा वो बिल्कुल डिफरेंट है। पहला पॉइंट तो कि कॉन्सेप्ट तो ऑफकोर्स सेम है, सिंपल प्रेजेंट टेंस जो मैंने यूट्यूब पे पढ़ाया है वो उसको भी इस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस ई आई एस बोलूँगा, और जो मैं अनअकैडमी प्लस पे पढ़ाऊँगा उसको भी तो वही बोलूँगा ना। कोई ये थोड़ी कि पेड कोर्स हो गया तो मैं कॉन्सेप्ट ही बदल दूंगा, नहीं। लेकिन जो उस पर बने सेंटेंसेज होते हैं, जो समझाने के और नए नए जो पैटर्न्स होते हैं वो चेंज हैं, और जो प्रैक्टिस क्वेश्चंस हैं वो सारे के सारे चेंज हैं, और थोड़े एडवांस लेवल के भी रखे हुए हैं कि अब बच्चे को थोड़ा हाई लेवल पे भी जाना हो, क्योंकि वहाँ पे मैंने सारे बेसिक सेंटेंसेज रखे हैं ताकि हर लेवल का बच्चा समझ जाए। यहाँ पे थोड़ा सा और एडवांस लेवल तक जाते हैं, ठीक है, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा और एडवांस। मैं कॉन्सेप्चुअल कोर्स की बात कर रहा हूँ ग्रामर की, लेकिन अगर बहुत ज़्यादा एडवांस जाना है तो फिर ये है एडवांस प्रैक्टिस कोर्स। इसमें क्या होता है, जितनी भी चीज़ें हमने पढ़ ली है उसको हम लेवल के हिसाब से प्रैक्टिस करते हैं। ये लेवल अप कोर्स होता है। लेवल अप कोर्स में level one, level two, level three, level four, जितने भी कॉन्सेप्ट पढ़े हैं उसको लेवल के हिसाब से प्रैक्टिस, चाहे वो आरसी वाले क्वेश्चन हो, पैराजम्बल वाले हो, क्लोज टेस्ट वाले हो, फिलर हो, डबल फिलर हो, मैच हो, फ्रेज रिप्लेसमेंट हो, आपका एरर्स वाले हो और आपका मैच वाले हो, वर्ड कॉन्टेक्स्ट हो, स्पेलिंग वाले हो, किसी सिनोनिम हो, किसी भी कैटेगरी का क्वेश्चन है उसको level one, level two, level three, level four और इस इस हिसाब से मैं डील करवाता हूँ। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट कोर्स होते हैं। और ऐसा नहीं है कि ये एक बार आ गया तो आता नहीं है। हर अनअकैडमी प्लस जो है ये सब्सक्रिप्शन बेस्ड मॉडल है, ये हर दो महीने में डेढ़ महीने में बैच आता रहता है एडवांस वाला भी, और उसमें क्वेश्चंस जो है हम बदलते रहते हैं, सेम क्वेश्चंस नहीं रखते हैं, क्योंकि अगर किसी ने एक बार पढ़ लिया मैं उसको दोबारा वही क्वेश्चन करवा रहा हूँ तो उसने क्या सीखा फिर नया। जब जब आप इस बैच में आओगे तब तब आपको नए क्वेश्चंस मिलेंगे, हर बार नए क्वेश्चंस मिलेंगे। कॉन्सेप्चुअल बैच बैच में चीज़ें सेम आपको मिल सकती है, लेकिन एडवांस कोर्सेज में कभी भी आपको चीज़ें सेम नहीं मिलेंगी। हमेशा न्यू क्रिएटिव इनोवेटिव क्वेश्चंस जो लेटेस्ट पैटर्न पे चल रहे हैं और जो प्रीवियस है सारी चीज़ें एडवांस में रखते हैं। ये बेसिकली प्रैक्टिस सेशन होता है। और आप लोग सुनते हैं कि थ्योरी जो है वो बेसिकली थर्टी परसेंट है और जो प्रैक्टिस है वही मेजर पार्ट होता है, सेवेंटी परसेंट प्रैक्टिस होती है। जितना हम चीज़ों को इंप्लीमेंट करते हैं उतने हमारे कॉन्सेप्ट बिल्ड होते हैं। इंप्लीमेंटेशन नहीं करोगे, बस कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्ट पढ़ते रहोगे तो चीज़ें स्ट्रांग नहीं होती है, भूल जाते हैं, उसे रट्टाफिकेशन कहते हैं हम लोग। तो I hope आपको समझ में आ रहा होगा कि अनअकैडमी प्लस यूट्यूब की क्लासेस से कैसे डिफरेंट है, क्योंकि अनअकैडमी प्लस पे अगर आपने कॉन्सेप्चुअल कोर्स कर लिया तो ज़रूरी नहीं कि आप यहाँ पे आके भी मेरा कॉन्सेप्चुअल कोर्स दोबारा देखें, आप बस हाई लेवल वाले कोर्सेज देखिए जो लेवल के हिसाब से चल रहे हैं। हाँ, कॉन्सेप्चुअल भी देखना चाहते हैं तो वो आपकी श्रद्धा है, वो आपके ऊपर है ना। और इसके साथ साथ आप बाकी सारे टीचर्स से भी अनअकैडमी में पढ़ सकते हैं, ठीक है।
तो आप अनअकैडमी प्लस पे आना चाहते हैं तो अनअकैडमी प्लस सब्सक्राइब आप लोग कर सकते हैं। सब्सक्राइब करने के टाइम पे वो आपसे रेफरल कोड मांगेगा। सब्सक्रिप्शन आप ऊपर BANK एग्जाम गोल्ड सेलेक्ट कर लेना और फिर जब आप सब्सक्राइब करेंगे आपसे रेफरल कोड मांगेगा, आप टी ट्रिपल फाइव वहाँ पे ना रेफरल कोड लगा दीजिएगा। ये रेफरल कोड लगाती उस समय जो भी मैक्सिमम डिस्काउंट आपको मिल सकता है वो मिल जाएगा, जितना भी डिस्काउंट चल रहा होगा। बेसिकली ये कोड क्या होता है, ये इससे ये चीज़ पता लगती है कि tarun sir के स्टूडेंट्स कौन कौन से हैं, है ना। तो आप ये कोड लगाएंगे तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट उस टाइम पे जो चल रहा होगा वो मिल जाएगा। तो मैंने आपको सारी चीज़ें समझा दी हैं, I hope समझ में आ गई हैं। और यूट्यूब पे भी सेशंस आते रहेंगे, यहाँ बंद नहीं होगा, यहाँ पे भी कंटेंट आता रहेगा। वहाँ तो यार देखो जॉब करते हैं तो उसके बारे में भी बताना ज़रूरी है, क्योंकि बहुत बच्चे इंटरेस्टेड होते हैं हाई लेवल तक जाने के लिए, डेली लाइव प्रैक्टिस करने के लिए। बहुत सारे बच्चों को चाहिए और भी कंटेंट। हालांकि यूट्यूब पे भी हम प्रोवाइड करवा रहे हैं, लेकिन एक इंसान की एक क्षमता होती है, कैपेबिलिटी होती है ना, सारी मतलब सब कुछ छोड़ छाड़ के बिल्कुल प्रॉपर यूट्यूब पे भी नहीं आ सकते हैं, है ना। तो यूट्यूब पे भी बहुत बढ़िया बढ़िया मैंने क्लासेस लिए हैं, सेशंस लिए हैं, लेवल के हिसाब से भी करवाए हैं भाई, आप उनको देखो, आगे भी करवाऊंगा, निश्चिंत रहो। जो अफोर्ड नहीं कर सकते वो बच्चे यूट्यूब से पढ़ लीजिए, और जो अफोर्ड कर सकते हैं, जिनको लगता है हाँ यार मैं थोड़ा सा इन्वेस्ट करके अपनी एजुकेशन को और थोड़ा सा एनहांस कर सकता हूँ और नॉलेज को थोड़ा सा बढ़ा सकता हूँ, तो डेफिनेटली आप लोग आइए, बहुत चीप एंड बेस्ट रहता है ना। आप डेफिनेटली बहुत सारी चीज़ें सीख के जाएंगे, ठीक है। चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट सेशन में, अपना ध्यान रखिए, तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत प्यार, थैंक यू सो मच।